Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of first of March twenty twenty-four. तो गाइस आज है तारीख एक मार्च दो हज़ार चौबीस और है फ्राइडे। देखेंगे आज के the Hindu complete newspaper को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education U P S C. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है काली टाइगर रिजर्व को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल दो हज़ार आठ के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्तों, which one of the following pairs of metals constitutes the lightest metal and the heaviest metal. कहने का मतलब है नीचे अगर आप चारों ऑप्शंस देखते हो तो हर एक ऑप्शन के अंदर में दो मेटल्स के नाम दिए गए हैं। बताना है इन चारों में से कौन सा एक ऐसा जोड़ा है जिसमें सबसे हल्का मेटल और सबसे भारी मेटल दोनों ही प्रेजेंट हैं। Option number A lithium and mercury, option number B lithium and osmium, या option number C aluminium and osmium, या option number D aluminium and mercury. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों आज एक मार्च हो चुकी है, नया महीना शुरू हो चुका है, तो अपनी पूरी प्लानिंग करके चलना कि इस मंथ मुझे क्या क्या चीज़ें कवर करनी है और क्या क्या पढ़ना है। और अपने टारगेट्स, ऐसा नहीं है बहुत बड़ा टारगेट सेट कर लो, छोटे छोटे टारगेट्स हमेशा आपको हेल्प करेंगे और छोटे टारगेट्स अचीव होने के बाद में एक बड़ा मोटिवेशन हमको मिलता भी है। और ध्यान रखना, लाइफ में प्लानिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, स्पेशली अगर आप बड़े एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, फॉर एग्जांपल UPSC के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, तो यहाँ पर आपके लिए बेस्ट प्लानिंग होनी ज़रूरी है। उसी के अकॉर्डिंग आप चल पाओगे, बिना प्लानिंग के कुछ नहीं हो सकता। और एक बात ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि आप पूरे महीने की एक ही पूरी प्लानिंग लेकर रख दो, ठीक है, वो कभी फॉलो नहीं हो पाती है, आपको ही पता है, मुझे भी पता है, हम सभी को पता है। टाइम टेबल हम हर बार बना तो लेते हैं, लेकिन उसको फॉलो कर पाते हैं एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, बस ऐसे ही रहता है। वो डिसिप्लिन, वो कंसिस्टेंसी आ ही नहीं पाती। तो हमेशा दोस्तों आप नेक्स्ट डे की प्लानिंग किया करो।
फॉर एग्जाम्पल, आज रात में सोने से पहले भाई आप बेड पर हो, आपके पास में एग्ज़ाम पैड होगा या फिर वो जो भी यहाँ पर आपके पास में कह सकते हो पेपर हो, पेन हो, उस पर लिख लिया करो यार कल मुझे ये चीज़ें कवर करनी है, ये ये पढ़ना है, अपने टाइम का यूटिलाइजेशन इस प्रकार से करना है, और फिर उसको फॉलो करो। कुछ दिन तक फॉलो करो, कम से कम एक महीना फॉलो करो, आप उस रूटीन में सेट हो जाओगे। आपको जो बेनिफिट्स उसके मिलेंगे दोस्तों, आपके लाइफ में जो आप टाइम वेस्ट कर रहे हो जगह जगह पर, वो चीज़ें कम हो जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा आपकी जो लाइफ है ज़्यादा इफेक्टिव होगी, आप ज़्यादा प्रोडक्टिव चीज़ों पर ध्यान दे रहे होंगे, ज़्यादा आपको बेनिफिट्स मिल रहे होंगे उन सब चीज़ों के, समझ गए? क्योंकि एट the last हमें यहाँ पर आगे एक सक्सेस है जिसको अचीव करना है, नहीं करना है या गोल नहीं है कोई बहुत बड़ा तो टाइम वेस्ट कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखना दोस्तों, टाइम वेस्ट आज के समय पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है, जिसको लेकर पर्सनली मेरे पास में बहुत सारे मैसेजेस आते हैं। सर मैं मोबाइल देखना शुरू करता हूँ, थोड़ा सा ब्रेक लेता हूँ दस मिनट का, वो दस मिनट का ब्रेक मेरा एक घंटे में बदल जाता है। फिर वो एक घंटे के बाद मेरा मन नहीं करता आगे पढ़ने का, सोचता हूँ शाम को कर लूँगा, जाके सो जाता हूँ। फिर शाम को उठने के बाद मैं सोचता हूँ यार अब कल से शुरू करूँगा, फिर वही कहानी अगले दिन फिर रिपीट हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो ये will power है ना, ये बहुत कमज़ोर है, मोबाइल का छोड़ना ही नहीं चाह रहा है, ठीक है। तो मोबाइल को रखो साइड में, अपने वीडियोस वगैरह जो भी हैं मॉर्निंग में, आजकल वीडियो तो मॉर्निंग में अपलोड हो रहा है। एक मैं आपको सीधी चीज़ बताता हूँ, मॉर्निंग में पाँच से छः बजे तक वीडियो आ जा रहा है। अपना मॉर्निंग में उठना है, वीडियो को देखना है, वीडियो देखने के बाद में मोबाइल को साइड में रख दो, बंद करके लॉक में डाल दो। अब अपने आप को यहाँ पर ऐसी आदत दे दो कि भाई मैं पूरे दिन पढ़ूंगा या इतने इतने समय पढ़ूंगा और मोबाइल को नहीं छूऊंगा। फिर एट the last जब मैं अपना टारगेट पूरा कर लूँगा तब आराम से मोबाइल चला लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ऐसी स्ट्रैटेजीज़ को यहाँ पर फॉलो करोगे, डेफिनेटली बहुत सारे जो बेनिफिट्स हैं वो आपको मिलेंगे। एनीवे, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। आज इस महीने का पहला दिन था तो सोचा यहाँ पर कोई चीज़ें आपके साथ में शेयर की जाएँ। दूसरी बात, वीडियोस काफ़ी पावरफुल हैं, जैसे ये वीडियो आप देख पाओगे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है दो, दोस्तों। ऑल इन वन वीडियो है, इसमें हर एक चीज़ आपको मिलती है, short news, very short news, editorial, opinion, ठीक है, हर एक चीज़ को अच्छे से फॉर्मेट करके आपको प्रोवाइड करवाया जाता है, नोट्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि अगर इन वीडियोस को देख रहे हो तो एट the last इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। मैं कोई मैगजीन कवर कर रहा हूँ या ये वो कवर कर रहा हूँ, इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं हर एक सोर्स को यहाँ पर इंक्लूड करके चल रहा हूँ, ताकि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें स्पेशली Current Affairs के लिए आसान हो जाएँ, ज़्यादा टाइम आपका ख़राब ना हो इधर उधर की चीज़ों में। सीधा आप अपने कंटेंट पर फोकस करें, वीडियोस पर फोकस करें और अपना जो एग्ज़ाम है उसको निकालें, ठीक है। तो थंबनेल में दोस्तों मेंशन किया गया है एक बीमारी के बारे में, और वो बीमारी है हेमोफीलिया। ये जो आप खबर देख रहे हो इस वाले आर्टिकल के अंदर थंबनेल पर, ये खबर थोड़े दिनों पहले की भी है, लेकिन इसमें हम एक नई चीज़ ऐड करते हैं। ये आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का अखबार है, सभी न्यूज़पेपर्स के अंदर में एक टॉपिक कवर किया जा रहा है कि इंडिया ने अपना पहला human clinical trial for haemophilia के लिए कंडक्ट किया। हेमोफीलिया जीन थेरेपी के लिए दोस्तों यहाँ पर ये पूरा का पूरा ट्रायल हुआ है।
अब ये हेमोफीलिया एक इतनी बड़ी बीमारी हो चुकी है, इसको हम रेयर डिजीज भी बोलते हैं। आपको पता होगा कल या परसों मैंने रेयर डिजीज का एक एडिटोरियल आपको पढ़ाया था, ठीक है। ये एक ऐसी भयानक बीमारी है दोस्तों जिसको ठीक करना काफ़ी मुश्किल है। इसका एक उपाय ये नज़र आया कि हम इसमें जीन थेरेपी कर सकते हैं, जो जेनेटिक्स है उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। उसको लेकर पहला क्लिनिकल ट्रायल जो है वो कंडक्ट किया गया, जिस वजह से हेमोफीलिया आज चर्चाओं में बना हुआ है। मैं आपको जीन थेरेपी कैसे होती है वो भी बताऊंगा, बट उससे पहले इस बीमारी के बारे में समझ लो कि हेमोफीलिया ए एग्जैक्टली होती क्या है। तो दोस्तों एक प्रकार का जेनेटिक डिसऑर्डर है। जेनेटिक डिसऑर्डर कहने का मतलब है स्पेशली जो हमारे बॉडी के अंदर जीन्स हैं, डी एन ए आर एन ए, उन्हीं में यहाँ पर दोस्तों एक प्रॉब्लम, एक इशू देखने को मिलता है। और खतरनाक बात यह है कि यह डिसऑर्डर ऐसा है जहां पर बॉडी के अंदर जो खून जमने की क्षमता होती है वो खत्म हो जाती है। कहोगे इसका क्या मतलब? अब सपोज दोस्तों बॉडी के अंदर कहीं पर भी कट लगा, कट लगने के बाद क्या होगा, वहां से खून निकलना शुरू होगा और खून निकलते निकलते थोड़ी देर में वहां पर खून जम जाएगा, ब्लड क्लॉटिंग जिसको बोलते हैं, और खून जम जाएगा तो खून रुक जाएगा, है ना। ये सिंपल है, ये एक हेल्दी प्रोसेस होता है कि भाई नॉर्मल आपका ब्लड वेसल है, उसमें कहीं पर कट लग गया, थोड़ी देर खून निकला, खून जम गया, क्लॉटिंग कहते हैं उसे, ये हेल्दी प्रोसेस है। लेकिन हेमोफीलिया में दोस्तों ये कहानी बदल जाती है। हेमोफीलिया में क्या होता है, ये हमारी ब्लड वेसल है, अगर यहाँ पे कट लग जाता है ना तो वो खून लगातार निकलता ही रहता है, निकलता ही रहता है। यहाँ पर जो क्लॉटिंग है, जो खून है, वो यहाँ पर जम नहीं पाता। अब खून जम नहीं पाया तो इस वजह से सारा का सारा जो खून है ये बाहर निकल जाएगा। इसी वजह से इसको एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम मानते हैं कि हल्का सा कट भी इंसान के लिए जानलेवा हो सकता है। यह है हेमोफीलिया वाली कंडीशन दोस्तों। तो जैसे मैंने बोला ये एक रेयर डिसऑर्डर है और एक सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर भी है, क्योंकि यहाँ पर जो हेमोफीलिया की जब हम लोग बात करते हैं तो ये कौन सा जीन इस बीमारी को कैरी करता है, तो जो एक्स क्रोमोसोम है दोस्तों वो यहाँ पर इसको कैरी करते हैं, ठीक है। जो जीन है बेसिकली हेमोफीलिया के लिए वो कैरी हुए हैं होते हैं कैरी किए जाते हैं एक्स क्रोमोसोम्स के अंदर में। से अभी मैं आपको आगे इसके बारे में और डिटेल से पढ़ाऊंगा, don't worry. अब सवाल यहाँ पर यह है कि इसके पीछे का रीज़न क्या है, कारण क्या है। तो दोस्तों कारण है कि हमारे जीन के अंदर में बदलाव हो जाता है कभी कभी। जीन के अंदर में जो म्यूटेशन है, जो चेंजेस हैं, उसकी वजह से क्या होता है, बॉडी के अंदर में जो क्लॉटिंग फैक्टर प्रोटीन है, जो कि एक इशारा देता है खून को कि हाँ भाई अब क्लॉटिंग होनी है, जमना है, ठीक है। अब क्या होगा कि भाई यही जो क्लॉटिंग फैक्टर है वो काम करना बंद कर जाता है, या कह सकते हो दोस्तों मेन रीज़न यह है इस हेमोफीलिया के पीछे कि जो क्लॉटिंग फैक्टर एट हमारी बॉडी में होता है वो क्लॉटिंग फैक्टर एट या तो कम मात्रा में होगा या बिल्कुल नहीं होगा। अब ये क्लॉटिंग फैक्टर ही नहीं है तो खून जमेगा ही नहीं, लगातार फ्लो होता रहेगा। तो ये इसका मेन पीछे कॉज हो गया। अब बात आती है सिम्टम्स की, इसके लक्षण क्या हैं।
अब लक्षण में अगर आप देखोगे तो जो स्पेशली मैं आपको बता ही चुका हूँ क्या यहाँ पर सिनेरियो देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो जो पुरुष हैं उनमें ज़्यादा ये बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है as compare to the females. Simple. अब ट्रीटमेंट क्या है इसका? अगर प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा है तो ट्रीटमेंट क्या करते हैं भैया उसका? तो आज के समय पर दोस्तों ट्रीटमेंट कोई ज़्यादा प्रॉपर नहीं है। अगर आप देखोगे ट्रीटमेंट अगर कोई किसी को प्रॉपर देना, क्योंकि आप कैसे रोकोगे खून को? मान लो दूसरा कट लग गया तो खून निकलता ही रहेगा, फिर दोबारा कट लग गया तो खून निकलता रहेगा, जमेगा ही नहीं तो वो रुकेगा ही नहीं। तो इसके लिए कहीं ना कहीं जो एक क्लॉटिंग फैक्टर होता है वो बॉडी में डालने की ज़रूरत होती है। वो क्लॉटिंग फैक्टर एट की हम लोग बात कर रहे हैं। तो अगर बॉडी में इसको डाल दिया जाएगा तो इससे खून जमना शुरू हो जाएगा, तो थोड़ी देर तक निकलेगा, खून जम जाएगा, वो हेल्दी प्रोसेस है पूरा का पूरा। लेकिन इसके अलावा ये तो हो गया पहला ट्रीटमेंट। दूसरे ट्रीटमेंट्स की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं सर्जरी करवानी पड़ती है, जहाँ पर भी थोड़ा डैमेज हुआ है, कट लगा है, सर्जरी कराओ, सर्जरी कराओगे तभी वो खून रुक पाएगा, अदरवाइज नहीं रुक पाएगा। या कुछ दवाइयाँ जिससे क्लॉटिंग प्रमोट हो सके, क्लॉटिंग हो सके बॉडी के अंदर में, ये कुछ ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं। बट ये ट्रीटमेंट्स भी ज़्यादा हेल्दी नहीं है, ज़्यादा कह सकते हो कि बड़े लेवल पर सक्सेसफुल नहीं है। तो इसी का यहाँ पर एक सबसे बढ़िया सोल्यूशन निकाला गया है, जीन थेरेपी। अब ये क्या है दोस्तों, इसको समझना, क्योंकि अभी इसका पहला क्लिनिकल ट्रायल किया गया जिस वजह से चर्चाएं हो रही हैं। जीन थेरेपी एक ऐसी टेक्निक है जिससे एक इंसान के जीन को हम मॉडिफाई करेंगे, उसके अंदर में चेंजेस करेंगे ताकि वो जो जीन है वो क्या कर सके, बीमारी को ठीक कर सके। इस बीमारी को ठीक करने के लिए उसके जीन में ही बदलाव कर दिया जाएगा, इसको बोलते हैं जीन थेरेपी। अब जीन थेरेपी भी कई सारे तरीके से की जाती है। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक ऐसे, मान लो यहाँ पर यह बोला जा रहा है बॉडी के अंदर भी एक जीन ही तो है जिसके अंदर बदलाव होने की वजह से हेमोफीलिया हुआ, तो उस वाले जीन को हटा दो, उसको बॉडी से निकाल दो, निकालने के बाद में उसकी एक हेल्दी कॉपी को उस उसकी जगह पे लगा दो, तो क्या होगा, इससे यहाँ पर प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या जो जीन प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उसको इनएक्टिवेट कर दो तो अब वो काम ही नहीं करेगा। या तीसरा यहाँ पर क्या होगा, एक नया और मॉडिफाइड जीन को यहाँ पे लगा देना बॉडी में, जिससे जो बीमारी है वो ठीक हो सके। अब जो ये जीन थेरेपी वाले प्रोडक्ट्स हैं वो ऑलरेडी यहाँ पर इसके ऊपर कई सारी स्टडीज़ की जा रही हैं। इनको अलग अलग बीमारी के लिए, बीमारी को ठीक करने के लिए इसको ट्राई किया जा रहा है। फॉर एग्जांपल कैंसर के लिए, जेनेटिक डिजीजेज, इन्फेक्शियस डिजीजेज को ठीक करने के लिए इसका ऑलरेडी बहुत सारे जो ट्रायल्स है वो चल रहे हैं। तो ये बात हो गई जीन थेरेपी की, ठीक है। ये मामला क्या है दोस्तों आपको ये समझ में आ गया। अब जो मैंने आपको थंबनेल पर जो बेसिकली ये टॉपिक दिखाया था कि अमेरिका ने दुनिया की एक सबसे महंगी दवा को एक अप्रूवल दिया, ये सही बात है। अगर आप देखोगे तो लास्ट ईयर की न्यूज़ है, बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स यहाँ पे उस समय पर पब्लिश हुए थे। और इस दवा का नाम है हेमजेनिक्स। ये दुनिया की सबसे महंगी दवा है। एक खुराक के लिए कम से कम अट्ठाईस करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। और ये कौन सी बीमारी के लिए बनाया गया था? इसी हेमोफीलिया को ठीक करने के लिए बनाई गई थी। समझ गए, क्लियर? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज के ही the Hindu newspaper में हमारे पास एक और टॉपिक है जिसको हम G S paper number three environment से लिंक करेंगे। अच्छा, तो पहले वाला टॉपिक पहले वाला topic G S paper number two health से लिंक करेंगे, सिंपल है।
तो दोस्तों यहाँ पे बात है, जो राइटर है उनका कहना यह है कि जो लेपर्ड का नंबर है वो इंडिया में इंक्रीज हुआ। भाई दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बाईस के बीच का अगर कंपैरिजन करें तो आठ प्रतिशत लेपर्ड्स की संख्या इंक्रीज हुई है। ठीक है, ये बताया गया। अब कहाँ कहाँ पर इंक्रीज हुई है, लेपर्ड्स को लेकर स्टैटिक डेटा क्या है, वो हमारे लिए जानना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप देखोगे तो ये जो इन्फॉर्मेशन है छोटी सी, क्या ये आपको एग्जाम में हेल्प करेगी किसी भी तरीके से? कभी नहीं करेगी दोस्तों। अब ये इन्फॉर्मेशन हमारे लिए एक जरिया हो गया, हमारे लिए एक सोर्स हो गया कि हमें एग्जाम के लिए लेपर्ड के बारे में पढ़ना होगा, और ऐसे कई सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। तो अब इस आर्टिकल से जो रेलिवेंट चीज़ है वो भी आपको बताऊंगा, plus static data, current data सब मिक्स करके यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं, जिससे आपको एक पूरी एक होलिस्टिक क्लैरिटी मिल जाए। तो एग्जाम के लिए सबसे पहले दोस्तों लेपर्ड्स के बारे में बात करेंगे। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? साइंटिफिक नेम है पैंथेरा पार्डस। अब लेपर्ड जो है, जो बिग कैट की स्पीशीज़ है, बिग कैट में हमारे टाइगर, लायन, जैगुआर, ये सब बिग कैट की स्पीशीज़ होती हैं, उसमें से सबसे छोटी स्पीशीज़, सबसे छोटी प्रजाति है ये लेपर्ड। ठीक है, ये रात में ज़्यादा एक्टिव होता है। छोटे छोटे जो जानवर हैं, स्पेशली यहाँ पर चीतल, डियर या फिर जंगली सुअर, उनको ये खाने का काम करता है। अब लेपर्ड में दोस्तों ये ज़्यादातर आप ऐसे ही देख पाओगे, लेपर्ड में जो साइन है, ये इनका शरीर है, बाकी ऊपर इस तरीके से dark green colour, dark black colour का एक राउंड सा है बीच में, है ना, ऐसे राउंड से काफ़ी सारे बने हुए हैं। तो ये लेपर्ड की पहचान है। लेकिन कई बार लेपर्ड पूरा ब्लैक कलर का हो जाता है, उसके पीछे का रीज़न होता है मेलेनिज्म। आज से कुछ दिनों पहले मैं आपको बताऊं, शायद ग्यारह फरवरी को मैंने पढ़ाया हुआ है मेलेनिस्टिक टाइगर के बारे में। अभी ओडिशा में पहली मेलेनिस्टिक टाइगर की सफारी जो है वो शुरू हो रही है। तो क्या होता है कि जो मेलेनिज्म होता है, स्पेशली मेलेनिज्म एक मेन कारण है जिसकी वजह से जो लेपर्ड है उसकी स्किन पूरी ब्लैक हो जाती है। और ध्यान रखना, जो भी मेलेनिस्टिक लेपर्ड होता है उसको ब्लैक पैंथर बोला जाता है। तो क्वेश्चन बन जाए कि ब्लैक पैंथर के पीछे का रीज़न क्या है, ठीक है, वो है मेलेनिज्म। मेलेनिज्म की वजह से उसकी जो पूरी स्किन की कलर है वो पूरी ब्लैक हो जाती है। अब बात आती है हैबिटेट की, ये लेपर्ड कहाँ पाए जाते हैं? तो लेपर्ड सब सहारा अफ्रीका, उसके अलावा वेस्टर्न सेंट्रल एशिया, है ना, साउथ ईस्ट एशिया, इन सब रीजन्स के अंदर में देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं स्पेशली इंडियन लेपर्ड की, क्योंकि हम इंडिया के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। इंडियन लेपर्ड इंडिया के ज़्यादातर एरिया में आपको देखने को मिलेगा। अगर हम स्पेशली बात करेंगे भारत में लेपर्ड की पॉपुलेशन को लेकर क्या सिनेरियो है, तो जो हाल ही की रिपोर्ट्स है, specially status of leopard in India करके दो हज़ार अठारह की रिपोर्ट है, Ministry of Environment Forest Climate Change ने इस रिपोर्ट को रिलीज किया। उन्होंने ये दिखाया कि दो हज़ार चौदह के कंपैरिजन में दो हज़ार अठारह में साठ प्रतिशत लेपर्ड की पॉपुलेशन बढ़ी। और अभी जो लेटेस्ट रिपोर्ट है वो ये बोलती है कि दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बाईस तक अभी और ज़्यादा पॉपुलेशन इंक्रीज हो चुकी है, आठ परसेंट और इंक्रीमेंट नजर आया। ठीक है, तो पहले लेपर्ड की पॉपुलेशन बारह हज़ार आठ सौ बावन थी, अब ये और ज़्यादा बढ़कर ठीक है, नंबर इसके ऑब्वियसली बातें इंक्रीज हो चुके हैं। अब सवाल यह है कि ज़्यादातर मात्रा में लेपर्ड्स कहाँ कहाँ पर है? तो लार्जेस्ट नंबर ऑफ लेपर्ड्स आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे, then Karnataka, then उसके बाद में महाराष्ट्र। यहाँ पर इस तरीके से स्टेट ध्यान रखना। इनकी जो पॉपुलेशन कम हुई भी थी उसके पीछे का रीज़न है थ्रेट्स, काफ़ी खतरा है इनको। इनकी खाल के लिए दोस्तों इलीगल व्यापार के लिए लेपर्ड्स को मार दिया जाता है, शिकार किया जाता है। कई बार ह्यूमन लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं, ठीक है, उन कॉन्फ्लिक्ट में यहाँ पर इंसान जो है इस लेपर्ड को मार देता है। तो इस प्रकार से जो प्रॉब्लम्स हैं उसको देखते हुए इसको कई सारी तरीके से प्रोटेक्शन दी गई है, सुरक्षा दी गई है, जिसको बोलते हैं कंजर्वेशन स्टेटस। तो दोस्तों कंजर्वेशन स्टेटस में आई U C N के रेड लिस्ट में लेपर्ड को वल्नरेबल कैटेगरी में कवर किया हुआ है। वल्नरेबल मतलब थोड़ा खतरे में आपको ये प्रजाति नजर आती है। साइट्स के अंदर में अपेंडिक्स वन में, यानी इसका जो इंटरनेशनल ट्रेड वगैरह है वो आप नहीं कर सकते, उस पर ढेर सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं। बाकी wild life protection act nineteen seventy two के तहत शेड्यूल वन में कवर किया गया, यानी इसका शिकार नहीं कर सकते, उसके ऊपर पेनल्टीज यहाँ पे लगाई गई हैं। तो ये हो गई लेपर्ड के बारे में ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन। कोई भी एग्जामिनेशन होगा इंडिया में, चाहे वो UPSC हो, चाहे वो सारे वन डे एग्जामिनेशन हो, कहीं पर भी इस टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन आएगा तो आप उसको आराम से हैंडल कर पाओगे। ठीक है, नाउ आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पी डी एफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अभी हमने ये आर्टिकल डिस्कस किया, क्या ये आर्टिकल आपको केवल हेल्प करता? नहीं, इसके पीछे का जो ये बैकग्राउंड डेटा है ये आपको हेल्प करेगा। इसी तरीके से यहाँ पर दोस्तों हेमोफीलिया हमने डिस्कस किया है। ऐसे आगे भी बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, सब में बहुत सारा बैकग्राउंड डेटा है जहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आएंगे। अब उसको लिखने बैठोगे, नोट्स बनाने बैठोगे इस लेक्चर का तो घंटों लग जाएंगे। ये एक घंटा डेढ़ घंटे का वीडियो फिर आपका तीन चार घंटे में बदल जाएगा। तो उसका एक अच्छा सोल्यूशन है, आप केवल वीडियो देखिए, उसके अलावा रेडीमेड सारे के सारे जो प्रिंटेड नोट्स हैं वो आपको यहाँ पर तैयार करके दिए जाते हैं एक प्रिंटेबल फॉर्म के पी डी एफ में, इसी पर्टिकुलर ग्रुप में। प्रिंटेबल फॉर्म मतलब इस इस पूरे पी डी एफ का आप प्रिंट आउट वगैरह भी निकलवा सकते हो। हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, दोनों माध्यम के जो एस्पिरेंट्स हैं उनकी हेल्प हो जाती है। दूसरी बात दोस्तों, इस ग्रुप में सारा कंटेंट सिक्योर होता है, डेट वाइज पड़ा हुआ है, तो आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। पी डी एफ स्टोर करने के जो इश्यूज होते हैं वो सब भूल जाने हैं। आपके पास में अनलिमिटेड ऑप्शन है, किसी भी तारीख का पी डी एफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट कर दो, सब कुछ आपके इस ग्रुप में सिक्योर है। और ऐसा नहीं है कि अगर आज ज्वाइन करोगे तो आज से ही पी डी एफ मिलेंगे, नहीं, अगर आप आज भी इस ग्रुप को ज्वाइन करोगे तो सारे पुराने पी डी एफ तो मिलेंगे मिलेंगे और आगे रेगुलर के सारे पीडीएफ्स मिलते रहेंगे। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए जो यहाँ पर फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या फिर जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि I want to join this group, इस प्रकार का मैसेज कर देना। वहाँ पर आपको पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो कि हाँ मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे। Then finally अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
ना दोस्तों, एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से रहती है कि मेक श्योर क्या कीजिए, वीडियो पर जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर दिया करो, है ना। इससे बहुत सपोर्ट मिलता है, बहुत हेल्प मिलती है और वीडियोस की जो रीच है वो भी यहाँ पर इंक्रीज होती है। ठीक है, चलिए आज के ही Newspaper का एक और रेलिवेंट आर्टिकल यहाँ पर बात की जा रही है। हमारी केंद्र सरकार ने जो विंडफॉल टैक्स है, ये ये सॉरी पेट्रोलियम क्रूड ऑयल के ऊपर यहाँ पर दोस्तों इंक्रीज कर दिया है, यानी कि जो कच्चा तेल होता है उसके ऊपर में विंडफॉल टैक्स को बढ़ा दिया गया। अब सवाल यह है कि आर्टिकल में क्या क्या होगा हमारा, मतलब काम का कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा? हाँ मिलेगा यार, लेकिन इसको अच्छे तरीके से पढ़ना होगा। अगर आप सिलेबस उठाओगे, इकॉनमी का कॉन्सेप्ट खोलोगे, तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए विंडफॉल टैक्स होता क्या है। जब तक पता नहीं होगा विंडफॉल टैक्स क्या होता है तब तक ये आर्टिकल पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है। केंद्र सरकार ने विंडफॉल टैक्स बढ़ाया हमारे कच्चे तेल के ऊपर में, उसके पीछे का रीज़न क्या है, कैसे ये विंडफॉल टैक्स काम करता है, ये कॉन्सेप्ट्स इकॉनमी के पर्सपेक्टिव से बहुत ही रेलिवेंट हैं। चलिए ये बेसिक डेटा मैं आपको पहले बताता हूँ। अब बात यहाँ पर यह हो रही है कि विंडफॉल टैक्स होता क्या है। जब एक कंपनी को बेनिफिट मिल रहा है और वो जो बेनिफिट है वो उस बेनिफिट की हकदार नहीं है, ठीक है, हकदार नहीं, बेसिकली उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बस खाली, लेकिन उसको बहुत बेनिफिट हुआ, तो उस वो जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है उसके ऊपर सरकार विंडफॉल टैक्स लगाती है। अब कहने का मतलब मैं आपको बहुत सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। अब क्या जो ये कच्चा तेल है वो केवल बाहर की कंट्रीज में ही प्रोड्यूस किया जाता है? नहीं दोस्तों, इंडिया में भी जो क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल है, उसका प्रोडक्शन होता है। अब कई सारी कंपनियां करती हैं। अब उस कच्चे तेल को प्रोड्यूस करने के बाद में वो कच्चे तेल को वो एक्सपोर्ट भी करती हैं अच्छा पैसा कमाने के लिए, ठीक है। अब बीच में क्या होता है, कभी कभी आपने देखा होगा सिचुएशन ऐसे हो जाते हैं जब इंटरनेशनल लेवल पर पूरे दुनिया में जो कच्चे तेल के दाम है वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। कच्चे तेल के दाम ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएंगे किसी रीज़न की वजह से, या वॉर हो गई, कोई युद्ध हुआ, रशिया यूक्रेन का युद्ध हुआ, उसकी वजह से यहाँ पर शॉर्टेज हुआ तो यहाँ पर इसके दाम बढ़ गए, तो अचानक से प्राइस बहुत ज़्यादा हाइक हो गए। तो बहुत ज़्यादा हाइक होने की वजह से जो कंपनी हमारे देश की इस कच्चे तेल को एक्सपोर्ट कर रही थी, सपोज यहाँ पर पहले वो यहाँ पर कुछ अमाउंट में एक्सपोर्ट कर रही थी, ठीक है, उसको कुछ प्रॉफिट हो रहा था पहले भी, बट अचानक से कोई ऐसा क्राइसिस आया जिसकी वजह से ऑटोमेटिकली दाम बढ़ गए। अब ऑटोमेटिकली दाम बढ़ने की वजह से इन कंपनियों को पहले के मुकाबले अब बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलने लगा। तो वो जो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, जिसकी हकदार ये नहीं है बेसिकली, ठीक है, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर नहीं थी, ठीक है, जिसके लिए जिम्मेदार नहीं है बेसिकली, बस खाली कुछ ऑटोमेटिकली क्राइसिस हुए जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट इनके पास में होने लगा। तो वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है इसको बोलते हैं विंडफॉल प्रॉफिट, और इस विंडफॉल प्रॉफिट के ऊपर सरकार जो टैक्स काटती है उसको बोलते हैं विंडफॉल टैक्स। सिंपल, गेम खत्म, बस इतना सा मैटर था।
ठीक है, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, वन टाइम टैक्स लगा सकती है। जो यहाँ पर नॉर्मल जो प्रॉफिट मिल रहा है कंपनियों को वो तो ठीक है, लेकिन नॉर्मल रेट से भी ज़्यादा प्रॉफिट, एक्स्ट्रा प्रॉफिट जिसको बोला जा रहा है, उस एक्स्ट्रा प्रॉफिट पर जब टैक्स लगेगा then it will be called as windfall tax. ठीक है, बात क्लियर होगी दोस्तों। अब ये विंडफॉल टैक्स क्यों लगाया जाता है? ताकि जो सरकार है अपने फाइनेंसेस को और ज़्यादा बूस्ट कर सके, सरकार के पास में कुछ जो फंड्स है वो इकट्ठे हो सके। ठीक है, इकॉनमी के अंदर में वहाँ पर वो फंड्स को इंजेक्ट कर सके। सिंपल सी बात है, क्लियर हो गया विंडफॉल टैक्स क्या होता है। चलिए आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज के ही न्यूज़पेपर में एक और टॉपिक है जहां पे बात हो रही है, हमारी केंद्र सरकार ने पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए अप्रूव कर दिए हैं for the free electricity under solar scheme. कहने का मतलब है दोस्तों, आपने पीएम सूर्य घर के स्कीम के बारे में सुना होगा, मुफ्त बिजली योजना। इस योजना का मेन मकसद है कि तीन सौ यूनिट तक फ्री की बिजली हर महीने लोगों तक या लगभग कह सकते हो एक करोड़ के घर तक यहाँ पर पहुँचाना। अब इतनी सारी इलेक्ट्रिसिटी फ्री में कैसे पहुँचाएंगे? वो पहुँचाएंगे रूफ टॉप सोलर इंस्टॉलेशन के माध्यम से, छत के ऊपर सोलर पैनल्स को लगवा कर। इससे बहुत फ़ायदा होगा देशों को, सॉरी अलग अलग घरों को, ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो क्या है यहाँ पर प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, ज़रा मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। फिर इसके बाद जो सोलर पैनल का पूरा का पूरा सिनेरियो है भारत में वो कहाँ पर स्टैंड कर रहा है आजकल, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो हाल ही में दोस्तों ये जो योजना है इसकी चर्चा हुई थी कुछ समय पहले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना का जो पूरा अनाउंसमेंट है वो किया और बोला कि ये जो सरकारी स्कीम है इसके तहत आने वाले समय पर जो एक करोड़ घर होंगे हमारे देश में, उनके छतों के ऊपर ये सोलर पावर पैनल का सिस्टम्स लगाए जाएंगे। इसके लिए ये स्कीम सपोर्ट करेगी उन सभी लोगों को। पहले भी ऐसे कई सारी स्कीम है। दो हज़ार चौदह में सरकार ने roof top solar programme launch किया था, जिसका मेन मकसद था दो हज़ार बाईस तक चालीस हज़ार मेगावाट तक की बिजली को जनरेट करना या चालीस गीगावाट तक की बिजली को जनरेट करना। लेकिन हुआ क्या, वो टारगेट्स हमारे अचीव नहीं हो पाए। अभी दो हज़ार तेईस खत्म हो गया, दो हज़ार चौबीस आ गया, अभी तक वो चालीस गीगावाट क्या, अभी ग्यारह गीगावाट भी एनर्जी हम लोग जनरेट नहीं कर पाए उससे। तो अभी हम बहुत पीछे चल रहे हैं। तो इस वजह से सरकार ने जो सोलर पैनल सिस्टम्स की डेडलाइन है उसको बढ़ा दिया है कि भैया दो हज़ार बाईस तक नहीं, दो हज़ार छब्बीस तक हम अपने टारगेट्स को पूरा करेंगे, क्योंकि टारगेट्स को पूरा करने में बहुत स्लो चल रहे हैं। और अभी लोगों को भी ये इसकी सिस्टम के बारे में ज़्यादा पता नहीं है। छतों के ऊपर आप सोलर पैनल्स लगा सकते हो, उस सोलर पैनल से बहुत सारी बिजली को जनरेट कर सकते हो, उसके लिए बिजली का बिल नहीं भरना होगा। दूसरी चीज़ दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा बहुत स्टार्टिंग का कॉस्ट आएगा, फिर उसके बाद में जो आपके घर में एक्स्ट्रा सरप्लस एनर्जी जनरेट होगी उसको वापस से बेच कर उससे भी पैसा अर्न कर सकते हैं।
तो वो सब कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो आखिरकार ये प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना क्या है, कैसे स्कीम हेल्प करेगी? ये जो स्कीम है इसका एक नया अटेम्प्ट है। इनका कहने का मकसद है कि हम चालीस गीगावाट तक की रूफ टॉप सोलर कैपेसिटी जल्दी लॉन्च करेंगे। यानी कि कहने का मतलब है चालीस गीगावाट तक एनर्जी जनरेट हो रही होगी घरों के ऊपर जो छत पर लगे होंगे सोलर पैनल्स उनके माध्यम से, ठीक है। स्पेशली यहाँ पर जो लोग लगवाएंगे, सिंपल सी बात है। फिर अगर हम इस सोलर कैपेसिटी का पूरा सिनेरियो देखें तो अभी हम बहुत ज़्यादा पीछे हैं, ठीक है, ये मैंने आपको बताया, क्योंकि Ministry of New and Renewable Energy के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो जो ये सोलर पावर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है भारत में, ये ऑलरेडी तिहत्तर गीगावाट्स तक पहुंच चुकी है दिसंबर दो हज़ार तेईस तक, और इसमें हमें बहुत बड़े टारगेट्स को अचीव करना है। अभी कौन कौन से राज्य हैं जहां पर सबसे ज़्यादा सोलर एनर्जी का यूज़ हो रहा है या सोलर कैपेसिटी कैपेसिटी सबसे ज़्यादा है, तो वो राजस्थान टॉप पर है। राजस्थान की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा है अठारह पॉइंट सात गीगावाट की। Then second number पर गुजरात आपको देखने को मिल जाता है। Then उसके बाद में महाराष्ट्र है, उनके पास में भी अच्छी खासी ये कैपेसिटीज़ नज़र आती हैं। बट the thing is कि हमें सोलर एनर्जी को इंडिया में और ज़्यादा एक्सपैंड करने की ज़रूरत है, बढ़ावा देने की ज़रूरत है। रीज़न क्या है? रीज़न इंडिया के ऊपर प्रेशर पड़ रहा है दुनिया भर से, पॉल्यूशन को कम करना है, ठीक है, जो क्लाइमेट चेंज है इसको कंट्रोल करना है। हमने अपने टारगेट सेट कर रखे हैं, जुबान दे रखी है दो हज़ार सत्तर तक नेट न्यूट्रल कंट्री बनेंगे, नेट जीरो टारगेट्स को अचीव करेंगे। उसके बाद भारत कोई पोल्यूशन नहीं करेगा। दो हज़ार तीस तक हम बहुत सारी रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट करेंगे। तो ये टारगेट्स को अचीव करने के लिए हमें इस प्रकार से सोलर पैनल का इंस्टॉलेशन करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये बात इस पर्टिकुलर आर्टिकल में मेंशन की गई, ठीक है। ये बात दोस्तों क्लियर हो गई। नाउ आगे आते हैं। अब यहाँ से आपके कुछ और इंटरेस्टिंग आर्टिकल शुरू होते हैं। जैसे ये पर्टिकुलर एक आर्टिकल जो है ये एडिटोरियल है, मैंने शायद परसों या तरसों एडिटोरियल डिस्कस भी किया था, बट यहाँ पे इस एडिटोरियल से संबंधित कुछ और आर्टिकल्स भी the Hindu में पब्लिश हुए, जहाँ पर दोस्तों यूनाइटेड नेशन की कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में मेंशन किया गया है। अब ये टॉपिक इतना रेलिवेंट है कि आपको प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस में बहुत हेल्प करेगा। यहाँ से वो टॉपिक स्टार्ट हो रहे हैं जो आपको प्रीलिम्स, मेंस, इवन इंटरव्यू में भी हेल्प करेंगे दोस्तों। इनको तीनों तरीके से समझ के चलना, पढ़ के चलना, ठीक है, रटने की कोशिश मत करना, समझने की कोशिश करना गहराई से। अच्छा, तो ये आर्टिकल क्या बोलता है? तो दोस्तों ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल है इसमें बोला जा रहा है ये हमारे वर्ल्ड वॉर जो हुए, विश्व युद्ध हुए, वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, उसके बाद जो यूनाइटेड नेशन था उस यूनाइटेड नेशन के अंदर में क्या क्या चैलेंजेस आ रहे हैं उसके बारे में ये बताने की कोशिश कर रहा है। तो आर्टिकल ने ये बताया कि वर्ल्ड वॉर्स के बाद में क्या क्या चैलेंजेस हमारे सामने आए। सबसे पहला चैलेंज, बहुत सारी जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस हैं, ये आपको बिलीव करना भी होगा, दुनिया भर में बहुत सारी संस्थाएं हैं बड़ी बड़ी, और वो सारे इंस्टीट्यूशंस को कौन डोमिनेट कर रहा है? वेस्टर्न कंट्रीज डोमिनेट कर रही हैं, old powers. For example U S A, America हो गया, यूरोप की काफ़ी सारी कंट्रीज हो गई, वो बड़े बड़े ग्रुप्स को वही डोमिनेट कर रही हैं। उसमें भी एग्जाम्पल दिया गया, एग्जाम्पल जैसे वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक हमेशा ही एक अमेरिकन नागरिक के थ्रू हेड किया जाता है।
ठीक है। उसके अलावा I am F यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये भी एक बहुत उच्च लेवल की बॉडी है, तो यहाँ पर भी हमेशा वेस्टर्न यूरोप को ही नॉमिनेट किया जाता है। तो वेस्टर्न कंट्रीज क्या कर रही हैं, इंटरनेशनल इंटरनेशनल लेवल के बड़े बड़े ग्रुप्स को डोमिनेट करने का काम कर रही हैं। तो पहली एक सबसे घटिया चीज़ हमको ये देखने को मिल रही है। दूसरी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है, यूनाइटेड नेशन की एक बहुत बड़ी बॉडी है, उसके जो पांच परमानेंट मेंबर्स है दोस्तों, उनके पास में प्रॉपर वीटो पावर है। और वो जो वीटो पावर इतनी ज़्यादा भयंकर पावर्स हैं, उन पावर के सामने चाहे वो आप कह सकते हो बड़े बड़े ग्रुप्स क्यों ना हो, जी सेवेंटी सेवन ग्रुप क्यों ना हो, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट क्यों ना हो, सब सारे के सारे ग्रुप्स फेल हो जाते हैं। फिर तीसरी चीज़ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के समय पर देखने को मिल रही है वो है एड हॉक ग्रुप्स बढ़ चुके हैं। एड हॉक मतलब एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक टॉपिक के लिए यहाँ पर ग्रुप्स बनाए गए, जैसे क्वाड है ना भाई, यहाँ पर चाइना का अग्रेशन रोकने के लिए बनाया गया इंडियन ओशन के अंदर में, इंडो पैसिफिक के अंदर में, ऐसी ओ ई सी डी हो गया। तो ऐसे ग्रुप्स बहुत सारे ऑलरेडी बढ़ चुके हैं। अब बहुत सारे बढ़ चुके हैं तो इन्होंने कहीं ना कहीं जो ग्लोबल कंसर्न्स हैं, दुनिया भर के जो मतलब दुनिया भर का जो इंटरेस्ट होता है उसमें लेना, उस इंटरेस्ट को लेना खत्म कर दिया है। केवल और केवल रीजनल इंटरेस्ट दिखा रही हैं देश। ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है कि भाई अपने रीजन के हिसाब से उन्होंने एक छोटा सा ग्रुप बना लिया बस, और ऐसे ग्रुप बढ़ने की वजह से जो बड़े बड़े पूरे पूरे दुनिया के लेवल के ग्रुप्स हैं उनमें वेस्टर्न कंट्रीज का डोमिनेशन इंक्रीज हो रहा है। फिर एक और प्रॉब्लम है कोविड पेंडेमिक। कोविड पेंडेमिक ने सारी बची कुची जो कसरें थी वो पूरी कर दी, ठीक है। फिर बात आती है रीजनल वॉर्स। रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, इसराइल ने गाजा पट्टी के ऊपर अटैक किया। अब जब ये अटैक्स हुए तो इन अटैक्स के अंदर में यूनाइटेड नेशन जो है ना, बस खाली एक किताबी बॉडी बना रहा कि केवल पढ़ लो, एग्जाम में ही बस काम में आएगा, रियलिटी में कोई काम नहीं आएगा। यूनाइटेड नेशन को क्यों बनाया गया था? ताकि इस प्रकार के युद्ध को रोक सके, वो ह्यूमन राइट्स जो हैं उनका वायलेशन को रोक सके, मानव अधिकार का जो उल्लंघन हो रहा है उसको यहाँ पर कंट्रोल कर सके। बट यहाँ पर यूनाइटेड नेशन क्लियरली फेल होता हुआ नजर आया। तो ये सारी की सारी खामियां यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी, या फिर राइटर बोला है कि ये सारे के सारे चैलेंजेस हैं वर्ल्ड वॉर के बाद में हमारे यूनाइटेड नेशन के अंदर। अब यहीं पर एक और प्रश्न उठता है, क्या कोई दूसरी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन हमारे इस बड़े से यूनाइटेड नेशन के सिस्टम को रिप्लेस कर सकती है, हटा सकती है? तो इसका आंसर है नहीं। रीज़न क्या है? क्योंकि जो ऑर्गेनाइजेशंस या जो ग्रुप बन रहे हैं यूनाइटेड नेशन से बाहर, वो सारे एड हॉक हैं। एड हॉक मतलब केवल कुछ स्पेसिफिक टॉपिक के लिए उनके खुद के अपने लिमिटेड इंटरेस्ट हैं, वहीं तक वो ग्रुप सीमित रह जाता है, इंटरनेशनल लेवल पर बात करता ही नहीं है। ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशंस अगर आप देखोगे तो उनके ग्लोबल ट्रीटीज़ हैं ही नहीं, ग्लोबल लेवल पर वो डिस्कशन करते ही नहीं है, छोटे मोटे डिस्कशन पर करके वहीं पर समाप्त हो जाते हैं।
तो इसी को देखते हुए यहाँ पर एक कंक्लूजन निकाला गया है कि जो ये यूनाइटेड नेशन है, ठीक है, इसके अपने खुद के चैलेंजेस देखने को मिलेंगे। भाई खुद परेशानी से निकल रही है ये बॉडी, इसमें कोई सुधार नहीं हो रहा है, लेकिन दूसरी तरफ कोई तीसरा इंस्टीट्यूशन है भी नहीं जो इसको हटा सके। तो हमें इसी के अंदर सुधार करने की ज़रूरत है ताकि दुनिया में शांति और प्रॉस्पेरिटी को मेंटेन किया जा सके। ये बेसिकली हमारा आर्टिकल बोलता है। इस आर्टिकल को बहुत ही कंसाइज करके मैंने आपको पढ़ाया है। बाकी एक तरफ अगर आप देखोगे तो यूनाइटेड नेशन एक बहुत बड़ी बॉडी है, ठीक है, उसके छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं और उन छह प्रिंसिपल ऑर्गन में से सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसके अंदर पांच परमानेंट मेंबर हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क सिटी के अंदर है। चलिए अब इस आर्टिकल को करते हैं साइड में। हमारे सामने लाइव मिंट का एक और बहुत ही रेलिवेंट आर्टिकल है जिसको हम G S paper number three economy के साथ में लिंक करेंगे। हुआ क्या है, World Trade Organization that is W T O, इन्होंने एक नया नियम लागू कर दिया ताकि जो सर्विसेज, देखो दोस्तों जो व्यापार होता है दो चीज़ों का व्यापार होता है, एक तो होता है गुड्स का, भाई सीधा हमने सामानों का व्यापार कर दिया, दूसरा होता है सर्विसेज का व्यापार, ठीक है। अब यहाँ पर बात हो रही है सर्विसेज के व्यापार की, तो डब्ल्यू टी ओ ने कुछ नए नियम सर्विसेज के ट्रेड के लिए रखे सामने, इंडिया तो है उस नियमों से बाहर निकल गया। तो ये मैटर पूरा क्या चला मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा समझाता हूँ। ये न्यूज़ में क्यों है, क्यों हम इसकी बात कर रहे हैं। तो हाल ही में दोस्तों थर्टीन यानी कि तेरहवां ministerial conference of the World Trade Organization conduct होता है। एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस यहाँ पे रखा गया डब्ल्यू टी ओ का। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसी बॉडी है जो दुनिया भर के व्यापार को संभालने का, रेगुलेट करने का काम करती है। तो हुआ क्या, अब भाई यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का एक पूरा कॉन्फ्रेंस हुआ, उसमें नए नियम को लाने की कोशिश की गई जहां पर जो सर्विसेज होती हैं, सर्विसेज का जो व्यापार होता है उसके ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश की गई। और जो ये पूरा का पूरा डिस्कशन हुआ उसमें बहत्तर कंट्रीज ऐसी थीं जो यहाँ पर इससे थोड़ा सा सहमत हो गई, ठीक है, इस general agreement on trade in services को लेकर इस अग्रीमेंट के अंडर में आ गए, ठीक है। ये आपको देखने को मिलेगा। ये वो अग्रीमेंट है जो कि क्या करता है, सर्विसेज के व्यापार को बढ़ावा देने की बात करता है। तो जो नियम अभी डब्ल्यू टी ओ सामने लेकर आया इस कॉन्फ्रेंस के अंदर में, उन नियम का मेन उद्देश्य क्या था, जरा ये उद्देश्य जान लो। इस नियम का मेन उद्देश्य यहाँ पर देखने को मिलता है कि भाई जो व्यापार है, इस सॉरी सर्विसेज का जो व्यापार है उसमें ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करना, एक्सेसिबिलिटी लेकर आना, जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना। इस रेगुलेशन का मेन इंपॉर्टेंस क्या है? मेन इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह है कि भैया जो भी बॉर्डर में, मतलब आपस में दो देशों के बॉर्डर के आर पार जो सर्विस को लेकर व्यापार होता है उस पूरे में जो रेगुलेशंस है उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना, है ना, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करवाना जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं दुनिया भर में उनको, तो ये इसका इंपॉर्टेंस था। लेकिन यहीं पर कुछ ड्रॉबैक्स भी थे। हुआ क्या कि डब्ल्यू टी ओ के जो एक सौ बासठ मेंबर सॉरी एक सौ चौंसठ मेंबर्स हैं, उन एक सौ चौंसठ मेंबर्स में से केवल और केवल बहत्तर यानी कि बहत्तर मेंबर्स अगर आप देखोगे उन्होंने यहाँ पर डब्ल्यू टी ओ के इस एग्रीमेंट को माना, वो इस एग्रीमेंट के पार्टी बने। बट इसमें से बहुत सारी कंट्रीज बाहर निकल गई, एक सौ चौंसठ में से बहत्तर अंदर थी, बाकी सब इस एग्रीमेंट से बाहर आ गई। तो इंडिया ने क्या ये एग्रीमेंट साइन किया? नहीं दोस्तों, इंडिया, साउथ अफ्रीका कुछ वो कंट्रीज थी जिन्होंने इस एग्रीमेंट को साइन नहीं किया। ठीक है, अब ये एग्रीमेंट था क्या? तो ये था general agreement on trade in services. क्या बोलता है एग्रीमेंट, जरा इस एग्रीमेंट के बारे में जान लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये जो एग्रीमेंट है ये हमारे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की ही एक इंपॉर्टेंट ट्रीटी है, एक इंपॉर्टेंट इनका एग्रीमेंट है जिसको कई सारी कंट्रीज साइन करती हैं। इसका मेन मकसद है ताकि जो व्यापार है उसमें सर्विसेज को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। और अगर आप देखोगे तो इस प्रकार के एग्रीमेंट को साइन किया गया था Uruguay round of multilateral trade negotiations के दौरान। ठीक है, लगभग एक जनवरी नाइनटीन नाइंटी फाइव से ये पर्टिकुलर जो एग्रीमेंट है वो पूरी तरह से लागू होता हुआ नजर आया। जो डब्ल्यू टी ओ के सभी मेंबर्स हैं, स्पेशली इंडिया, वो इस जी ए टी एस का हिस्सा, इस एग्रीमेंट का हिस्सा है। लेकिन ध्यान रखना, इस एग्रीमेंट के अंडर में जो नियम अभी डब्ल्यू टी ओ ने सामने प्रस्तुत किया था उस नियम को हम लोगों ने साइन नहीं किया है, उस नियम से यहाँ पर बाहर आ चुके हैं। तो एग्रीमेंट के बारे में दोस्तों आपको यहाँ पे समझ में आया। अब उसके अलावा अगर आप देखोगे तो इसी आर्टिकल में मेंशन किया है, इसके अलावा कौन कौन से और भी इवेंट थे जो कि इस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुए। तो बड़े बड़े और इवेंट्स हुए, जैसे डी पी पी यानी dialogue on plastic pollution environmentally sustainable plastics trade, ये एक बड़ा इवेंट था डब्ल्यू टी ओ के इस मीटिंग के दौरान। इस इवेंट का मेन मकसद था कि जो डब्ल्यू टी ओ के जितने भी सदस्य हैं, जैसे भारत भी है, ये सब प्लास्टिक का जो पोल्यूशन है इसको कम से कम पैदा करें, एनवायरनमेंट को सपोर्ट करें। क्योंकि दोस्तों अगर आप देखोगे डब्ल्यू टी ओ के अठहत्तर मेंबर्स, अठहत्तर सदस्य ऐसे हैं जो सीधा इस प्लास्टिक पोल्यूशन डायलॉग में शामिल हुए, इस डिस्कशन में शामिल हुए, लेकिन इंडिया शामिल नहीं हुआ था। ठीक है, ये वो देश थे जो कि कहीं ना कहीं पचासी परसेंट जो दुनिया भर का ट्रेड वॉल्यूम है उसमें इन्वॉल्व है। दुनिया भर के जो लीडर्स थे वो यहाँ पर प्रेजेंट थे, प्लास्टिक ट्रेड को कम करने की बात कर रहे थे। और यूनाइटेड नेशन के डेटा के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि दुनिया भर में जो प्लास्टिक का व्यापार है वो दो हज़ार बाईस में एक पॉइंट दो ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा बढ़ चुका है, जो कि कहीं ना कहीं आने वाले समय पर दो हज़ार चालीस तक उन्नीस percent green house gas emission का मेन कारण होगा। इससे ही सबसे ज़्यादा पोल्यूशन पैदा हो रहा होगा। तो इन प्लास्टिक्स को कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसको लेकर एक पूरा का पूरा मीटिंग हुआ। फिर उसके बाद एक और मीटिंग हुआ fossil fuel subsidy reform initiative. तो दुनिया भर के जो लीडर्स थे उन्होंने यहाँ पर थोड़ा सा और स्ट्रेस दिया कि जो फॉसिल फ्यूल्स हैं, जो भी यहाँ पर कोयला वगैरह है, बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है जो कि हार्मफुल हैं, इसको लेकर जो गवर्नमेंट सब्सिडीज़ प्रोवाइड करवा रही है उन सब्सिडीज़ को ख़त्म करना।
अपने देश में, ताकि इन चीज़ों को बिल्कुल भी प्रमोट ना किया जाए और इन फॉसिल फ्यूल से सीधा आप एक रिन्यूएबल एनर्जी के सिस्टम की तरफ आगे बढ़ो। क्योंकि जब बात आती है फॉसिल फ्यूल के सब्सिडीज़ के मामले में तो इसमें इंडिया चौथे नंबर पर है। पहले पे है चाइना, सेकंड पर है अमेरिका, थर्ड पर है रशिया, चौथे पर इंडिया आपको देखने को मिलेगा, जो कि इन फॉसिल फ्यूल सब्सिडीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, जिससे प्रदूषण हो रहा है। तो ये नहीं करना है, इससे बच के चलना है, क्योंकि हमें बहुत सारे जो अग्रीमेंट्स हमने किए हैं इतिहास में वो पूरे करने होंगे। तो ये बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में मेंशन की गई है, तो ध्यान रखना है। ये कुछ बेसिक डिटेल्स हैं जो एग्जामिनेशन में आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है row over Karnataka temple bill. हाल ही में दोस्तों कर्नाटका का जो ये टेम्पल कंट्रोवर्सी है वो न्यूज़ में आई, क्योंकि कर्नाटका एक इनकी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है और लेजिस्लेटिव असेंबली है, लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक बिल पास किया जिसको लेजिस्लेटिव काउंसिल ने रद्द कर दिया। कहोगे ये क्या मैटर है? अरे जैसे पार्लियामेंट में अगर आप देखोगे तो हमारा लोकसभा और राज्यसभा होता है ना, लोकसभा होता है लोअर हाउस और राज्यसभा होता है यहाँ पर अपर हाउस, सबको पता है। तो ये पार्लियामेंट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर होता है। इसी कॉन्सेप्ट को अगर हम स्टेट के लेवल पर देखेंगे तो स्टेट के लेवल पर होता है दोस्तों एक लेजिस्लेटिव असेंबली और एक होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि हमारी विधानसभा और लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद, ठीक है। अब होता क्या है, इस तरीके से यहाँ से भी बिल पास होता है। तो लेजिस्लेटिव असेंबली से यहाँ पर यह बिल पास हो गया था कर्नाटका टेम्पल टैक्स को लेकर। अब यह बिल सीधा लेजिस्लेटिव काउंसिल जब पहुंचा तो विधान परिषद में जो ओपोजिशन पार्टीज़ हैं उनकी बहुमत है, तो इस वजह से यहाँ पर ये जो बिल है यहाँ से पास नहीं हो पाया, इसको हटा दिया गया। अब ये बिल कुछ समय बाद रुककर वापस से लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हो सकता है, अगर दोबारा करवाना चाहें तो यहाँ पर पास हो जाएगा आपकी बार, बट अभी के लिए ध्यान रखना है कि अभी लेजिस्लेटिव काउंसिल ने इस बिल को पास होने से रोक दिया, जिसकी वजह से इस बिल की अभी यहाँ पर हार हुई हुई है, ठीक है। तो ये मैंने आपको थोड़ा बेसिक पॉलिटी का कॉन्सेप्ट बता दिया। अब आते हैं मेन मुद्दे पर, मेन न्यूज़ के ऊपर में। न्यूज़ ये है कि दोस्तों वो जो बिल है वो एक अमेंडमेंट बिल है, यानी कि हमारे पास में ऑलरेडी एक कानून प्रेजेंट था, उसके अंदर में कुछ संशोधन यानी बदलाव किए गए हैं। तो उस बिल का नाम है Karnataka Hindu religious institutions and charitable endowments amendment bill twenty twenty four. तो दो हज़ार चौबीस का ये जो बिल है, इस बिल का मेन काम क्या है, हिंदू टेम्पल्स के अंदर में जो टैक्सेशन होता है उसको रेगुलेट करना। अभी मैं आपको बताता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल ये जो बिल है ना, इस बिल के अकॉर्डिंग हिंदू मंदिर जो कर्नाटका में स्पेशली प्रेजेंट है उनको ए बी सी करके तीन कैटेगरी में बांट रखे हैं। एक कैटेगरी में वो मंदिर हैं जिनका सबसे ज़्यादा मतलब कह सकते हो टैक्स जाता है, टैक्स भरती हैं, या फिर कह सकते हो एक कैटेगरी में वो मंदिर हैं जिनके पास में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है, करोड़ों रुपए में यहाँ पर इनकी कमाई होती है या चैरिटी आती है। फिर दूसरे नंबर पर इससे थोड़ा सा कम कमाने वाले, और तीसरे नंबर पर वो टेम्पल जिनकी इनकम ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा कम है।
तो ये जो टैक्स वाला ये ऑलरेडी इनके पास में जो बिल था पहले वाला कर्नाटका का, ये बिल क्या करता था, जो ऊपर वाले टेम्पल हुआ करते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा टैक्स वगैरह या ज़्यादा बहुत कमाई होती है, तो उनसे ये टैक्स लेकर पैसा इकट्ठा कर कर नीचे वाले जो मंदिर हैं जिन पे प्रॉपर कमाई नहीं हो रही है उनके मेंटेनेंस के लिए पैसा खर्चते हैं। ठीक है, ऐसा यहाँ पर हुआ करता था बिल में। अब इसी बिल में बदलाव कर दिया गया जिसको लेकर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई थी। मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो इस बिल को लेकर पूरी कंट्रोवर्सी रैप्ट हुई है। आप पहले इस बिल का मेन मकसद समझ लेते हैं। तो बिल का मेन मकसद है कि भाई पुराने वाले बिल में कुछ बदलाव कर देना। पुराने वाले बिल में जो बेसिकली स्लैब्स दी गई थी कि भाई इतना इतना अमाउंट दिया जाएगा इन टेम्पल से, उस बस खाली उसको बढ़ा दिया गया था। ठीक है, तो अगर आप देखोगे, पहली चीज़ याद ध्यान रखना दोस्तों, मंदिर की जो इनकम होती है, इनकम दो प्रकार की होती है, एक होती है ग्रॉस इनकम और एक होती है नेट इनकम। दोनों के अंदर में फ़र्क होता है, इकोनॉमिक का कॉन्सेप्ट है। नेट इनकम क्या होती है दोस्तों? नेट इनकम वो वाली कमाई होती है जब टेम्पल की, एक मंदिर की पूरी की पूरी कमाई में से उसके खर्चे अगर हम माइनस कर दें, उसके बाद जो पैसा बचता है वो होता है नेट इनकम। ग्रॉस इनकम कौन सी होती है? सारा पैसा अभी अभी उसने खर्च नहीं किया है, जितनी टोटल कमाई है, टोटल अमाउंट ऑफ मनी जो टेम्पल ने अर्न किया है वो यहाँ पर उसकी टोटल इनकम यानी ग्रॉस इनकम कहलाती है। तो पहले वाला जो बिल है वो यहाँ पर बात करता था कि इन मंदिरों से कुछ पैसा निकाला जाएगा और कॉमन पूल में रखा जाएगा और वो पैसा सीधा जो दूसरे मंदिर हैं, छोटे मंदिर हैं जिनका प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं है, उनके ऊपर यहाँ पर खर्चा जाएगा। तो ऐसा पहले प्रोविजंस हुआ करता था। लेकिन अब इस बिल में दोस्तों यहाँ पर चेंजेस कर दिए गए, संख्या बढ़ा दी गई। ठीक है, जहाँ पहले ऊपर लाख रुपए ले रहे थे उसको बढ़ा दिया गया, जहाँ पहले ऊपर दस लाख और एक करोड़ रुपए लिए जा रहे थे वो यहाँ पर इंक्रीज, पहले पाँच लाख दस लाख लिए जा रहे थे तो वो बढ़ाकर दस लाख एक करोड़ कर दिए गए। तो ऐसे यहाँ पर इंक्रीज कर दिया गया। जो ये स्लैब था बेसिकली वो यहाँ पर इंक्रीज कर दिया गया। अब ज़्यादा पैसा यहाँ पर निकाला जाएगा, ज़्यादा पैसा काटा जाएगा यहाँ पर इस टेम्पल से एज अ टैक्स, और उसको यहाँ पर एक फंड में रखा जाएगा। अब उसका कैसे यूज़ होगा वो नहीं पता, बट यहाँ पे गवर्नमेंट ये बोलती है कि यहाँ पे हम जो हमारे दूसरे टेम्पल्स है, छोटे टेम्पल्स है, उनके मेंटेनेंस के लिए खर्चेंगे। बट ऑपोजिशन पार्टीज़ ने यही इल्ज़ाम लगाया है करंट गवर्नमेंट पर, कर्नाटका की सरकार के ऊपर में, कांग्रेस की सरकार है वहाँ पर, पता है सिद्धरामैया चीफ मिनिस्टर हैं। तो अपोजिशन पार्टीज़ ने यहाँ पर इल्ज़ाम लगाया कि भाई आप केवल हिंदू टेम्पल्स ही क्यों देख रहे हो, वहीं से आप यहाँ पर ये टैक्स का पैसा क्यों कलेक्ट कर रहे हो, और वो टैक्स का पैसा जो कलेक्ट होगा, आप तो कह रहे हो छोटे मंदिर के मेंटेनेंस के ऊपर खर्च जाएगा, क्या वाकई में खर्चा जाएगा? क्या इस पैसे का मिसयूज़ नहीं हो सकता? मिसयूज़ भी तो हो सकता है, आप कहीं और भी दे सकते हो, या केवल हिंदू टेम्पल्स ही यहाँ पर ये टैक्स क्यों भरें? इस प्रकार के कई सारे प्रश्न उठाए गए, जिसके बेसिस पर जो ये बिल है इसको पूरी तरह से पास नहीं होने दिया। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल से दोस्तों ये बिल पूरी तरह से इसको रिजेक्ट कर दिया गया। ठीक है, अब देखते हैं आगे पास होता है नहीं होता है, जो भी होगा सिनेरियो वो यहाँ पे आपको समझाया जाएगा। तो प्रॉपर ये पूरा का पूरा मामला क्या चल रहा है वो मैंने आपको बता दिया। लेकिन ये जो न्यूज़ है ज़रा इस न्यूज़ को साइड में कर लेते हैं। अब यहीं से दोस्तों आपको कई सारे फैक्चुअल डेटाज पूछे जा सकते हैं, जैसे कि भाई और दूसरे राज्यों में किस तरीके से टेम्पल की जो इनकम है वो मैनेज की जाती है, ज़रा ये जान लेते हैं। तो सबसे पहले केरला की बात करेंगे तो केरला में दोस्तों एक प्रॉपर बोर्ड बना रखा है जिसका नाम है स्टेट रन Devaswom temple board. तो ये जो बोर्ड है ये ज़्यादातर क्या करता है, टेम्पल्स को मैनेज करने का काम करता है। ऐसे कई सारे बोर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। इन इन बोर्ड्स को मैनेज कौन करता है? तो सरकारी जो अपॉइंटेड नॉमिनीज हैं वो यहाँ पर इनको मैनेज करते हैं। ज़्यादातर पॉलिटिशियंस यानी वही नेता वगैरह होते हैं जो इन बोर्ड्स को मैनेज कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का जो रोल है ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है टेम्पल के टैक्सेस के अंदर में या टेम्पल से टैक्सेस को काटने के लिए। ये बात अब वो क्लियर हो गई। अब सवाल यहाँ पर हमारे दिमाग में ये भी आता है कि आखिरकार सरकार का जो ये रेगुलेशन है टेम्पल्स के ऊपर में, इसकी ज़रूरत क्या है, क्यों यहाँ पर इस तरीके से सरकार का रेगुलेशन है मंदिरों पर? तो दोस्तों इसके पीछे का रीज़न है कई सारी पुरानी पुरानी जो रिपोर्ट्स हैं, कमीशंस हैं, उनका रिकमेंडेशन यही था। फॉर एग्जाम्पल उन्नीस सौ साठ में भारत सरकार ने एक कमीशन बनाया, doctor C P Ramaswamy Iyer commission, और इस कमीशन ने इस पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट किया और फिर उसके बाद में सजेशन वही थे कि भाई हाँ ऐसा होना चाहिए। फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तो संविधान भी ये मैटर, ये कह सकते हो पावर देता है गवर्नमेंट को। संविधान के अंदर अगर हम लोग आर्टिकल पच्चीस क्लॉज टू को देखें तो आर्टिकल पच्चीस क्लॉज टू जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये बोलता है कि जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, वो कहीं ना कहीं रेगुलेट या रिस्ट्रिक्ट कर सकती है किसी भी इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल और दूसरे सेकुलर एक्टिविटी को जो कि एसोसिएटेड हैं हमारे रिलीजियस प्रैक्टिसेस से, ताकि इंश्योर किया जा सके पब्लिक ऑर्डर, मॉरलिटी और हेल्थ को, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेट का एनरोलमेंट बताया गया है। तो जो फ्रेमर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, उन्होंने यहाँ पर स्टेट्स को थोड़ा सा कंट्रोल दिया है रिलीजियस मैटर्स को लेकर। तो इस बेसिस पर कहीं ना कहीं यहाँ पर जो गवर्नमेंट का रेगुलेशन है उसकी ज़रूरत पड़ जाती है, ऐसा इस आर्टिकल में मेंशन किया गया है। बट जो भी है वो मैंने आपको यहाँ पर सिंपल तरीके से एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। उसके बाद में एक और न्यूज़ आर्टिकल पर बिजनेस स्टैंडर्ड का टॉपिक और बहुत ही ज़्यादा रिलेवेंट टॉपिक है, इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते। जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था, मैं हर एक चीज़ चारों तरफ से कवर करने वाला हूँ। कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी एग्जामिनेशन में आएगा तो अगर आप पढ़ के गए हो उन वीडियोस को तो ऐसा ना लगे आपको कि यार मैंने ये नहीं पढ़ा था या मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर यह जो आर्टिकल है बात करता है, सरकार ने एक पैनल बना लिया है और उस पैनल को यहाँ पर हेड किया जा रहा है टी वी सोमनाथन जी के थ्रू, ताकि हम लोग क्या कर सकें, एक के वाई सी जो नॉर्म्स है, एक यूनिफॉर्म के वाई सी को लेकर आ सकें। के वाई सी क्या है? Know your customer. कई बार दोस्तों आप लोगों से बोला गया होगा, आप बैंक में गए होंगे तो बैंक वाले इधर से उधर भगाते रहते हैं ना कि भाई के वाई सी फॉर्म करो, के वाई सी फॉर्म करो। क्या है के वाई सी, आप यहाँ पर जानने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आर्टिकल आपको दिखाया साइड में, अब उस आर्टिकल को साइड कर दो। अब न्यूज़ क्या है ये मैं आपको बता चुका हूँ कि सरकार ने हाल ही में एक पूरी एक्सपर्ट कमेटी बना ली है फाइनेंस सेक्रेटरी के अंडर में, ठीक है। तो फाइनेंस सेक्रेटरी टी वी सोमनाथन के अंडर में पूरी यहाँ का एक कमेटी को तैयार किया गया है। ये इस कमेटी का मेन काम होगा कि भाई एक यूनिफॉर्म नो your customers को अलग अलग सेक्टर्स के अंदर में लागू कर सके। अब ये मैटर क्या, ज़रा ये जानो दोस्तों, इस कमेटी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि आज के समय पर जो ये के वाई सी होता है, ये के वाई सी बहुत सारे होने लगे हैं।
इस कमेटी का मेन काम यही है कि हमें एक सभी के लिए प्रॉपर एक के वाई सी चाहिए होगा। अलग अलग सेक्टर्स में अलग अलग के वाई सी की ज़रूरत पड़ती है वैसे आज के समय पर, तो अलग अलग सेक्टर्स के में ऐसी बहुत सारी के वाई सी ना करके केवल एक के वाई सी होनी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी चाहिए, ये बेसिकली मांग है। ठीक है, अब यहाँ पे आप इस बात को समझना, पहले ये चीज़ समझो, ये नो your customer exactly है क्या, के वाई सी होती क्या है। तो के वाई सी एक ऐसा डिटेल्ड प्रोसेस है जिसको बिजनेस या जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं या बैंक्स वगैरह की बात कर रहे हैं, जो पैसों से संबंधित बड़े बड़े यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस हैं, वो क्या करते हैं, एक कस्टमर की आइडेंटिफाई को वेरीफाई करने का काम करते हैं, उसकी कस्टमर की ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई करने का काम किया जाता है इस के वाई सी के माध्यम से। तो के वाई सी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों उन सभी कस्टमर्स के लिए जब वो बैंक अकाउंट के अंदर में इन्वेस्ट करने जाते हैं या बैंक अकाउंट को ओपन करवाने जाते हैं। ठीक है, आपको कहा जाता है आप ओपन करवाने जाते होंगे तो भाई के वाई सी फॉर्म भर दो। और आज अगर इंडिया में देखोगे तो बहुत सारे के वाई सी भरवाए जाते हैं अलग अलग सेक्टर्स के लिए। चाहे आप बैंक अकाउंट ओपन करवाने जाओगे, म्यूचुअल फंड में पैसा डालना होगा, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस खरीदना होगा, फिर रिटायरमेंट सेविंग फंड में इन्वेस्ट करने जाओगे, तो हर बार आपको बार बार के वाई सी की ज़रूरत पड़ती है, के वाई सी की के वाई सी भरवाना पड़ता है। तो ये जो मल्टीपल के वाई सीज हैं ये ख़त्म होने चाहिए, इनकी जगह एक यूनिफॉर्म के वाई सी होना चाहिए। ये बेसिकली यहाँ पर मांग है भाई, ऐसा एक लॉ आने चाहिए कि भाई सभी के लिए एक ही के वाई सी हो हर एक सेक्टर के लिए। वैसे अगर आप देखोगे तो हमारी केंद्र सरकार ने इस प्रकार का एक कॉन्सेप्ट ऑलरेडी इंट्रोड्यूस किया हुआ है जिसको बोलते हैं central K Y C records registry. अब ये रजिस्ट्री क्या है, ज़रा मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। दोस्तों इस रजिस्ट्री का मेन मकसद क्या है? ये रजिस्ट्री ये जो कह सकते हो central K Y C registry store, ये जो पर्टिकुलर रजिस्ट्री है क्या करती है, हमारे कस्टमर्स की, जो हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर कस्टमर्स हैं, ठीक है, बैंक्स के अंदर में जो कस्टमर्स हैं स्पेशली, उनके नो your customer का सारा डेटा स्टोर करके रखती है। इसका मेन मकसद क्या है कि जो के वाई सी के डॉक्यूमेंट्स होते हैं इनको वेरीफाई, इनको सबमिट करने में जो दिक्कतें होती हैं वो दिक्कतें ना हो, उनको कम किया जा सके। हर बार यहाँ पर जो कस्टमर होता है है ना, वो यहाँ पर के वाई सी करवा रहे हो तो उनको मैच किया जा सके, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इस प्रकार से यहाँ पर जो सेंट्रल के वाई सी रिकॉर्ड्स है उसको तैयार किया गया। इसको लॉन्च किया गया था हमारी केंद्र सरकार के थ्रू दो हज़ार सोलह में, लेकिन ये केवल कुछ ही मार्केट्स तक अभी सीमित है, ज़्यादा बड़े लेवल पर इसका यूज़ नहीं किया जा रहा है। तो अभी उसी सब मामले को ख़त्म करके ये जो मल्टीपल के वाई सीज करवाई जा रही हैं, उन मल्टीपल के वाई सीज को ख़त्म करके एक यूनिफॉर्म, एक पर्टिकुलर, एक अकेला के वाई सी होना चाहिए, जिससे बार बार लोगों को परेशान ना करना पड़े, क्योंकि बार बार परेशान होने की वजह से हमारे लिए ही घाटा है। इससे यहाँ पर जो इन्वेस्टिंग इकॉनमी के अंदर जो इन्वेस्टर्स हैं, है ना, निवेशक हैं, वो सही से अट्रैक्ट नहीं हो पाएंगे, वो भी परेशान हो जाएंगे। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए आते हैं उसके बाद में एक और न्यूज़ आर्टिकल पर। यहाँ पर बात हो रही है दस हज़ार जो जीनोम प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंप्लीट कर लिया है, ये हमारी सरकार ने अभी एक स्टेटमेंट दिया। ये जीनोम प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने का मेन मकसद क्या है, ज़रा मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। इस आर्टिकल से ज़्यादा दमदार तरीके से यहाँ पर हम इन सब चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले दोस्तों ये जीन होती क्या है?
देख पाओगे बॉडी में डी एन ए है, आर एन ए है, है ना, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड है, राइबोन्यूक्लिक एसिड है, ये सब क्या है, जीन है। तो इन्हीं जीन को पूरा का पूरा जो लेकर डेटा है वो यहाँ पर भी कलेक्ट किया गया है। हुआ क्या, हमारी सरकार ने हाल ही में एक अनाउंसमेंट किया कि उन्होंने दस हज़ार जो हेल्दी जीनोम्स हैं उनकी सीक्वेंसिंग कंप्लीट कर ली है, उनका प्रॉपर डेटा यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। और ऐसे जो दस हज़ार हेल्दी जीनोम्स लाए गए हैं, इनका डेटा जो लाया गया है वो अलग अलग निन्यानवे डिफरेंट पॉपुलेशन से लाया गया है। हमारे देश भर में अलग अलग जगह पर पॉपुलेशन, उनका रहना सहना अलग है, अलग अलग कल्चर को वहाँ पर वो फॉलो कर रहे हैं। तो वहाँ सभी जगह से इस सब जीनोम के डेटा को इकट्ठा किया गया, ताकि इसका मेन मकसद है कि एक पूरा बहुत ही डिटेल्ड हमारे पूरे इंडिया का जो पूरा कंप्लीट जीनोम सीक्वेंस है उसका एक डेटाबेस रेडी किया जा सके। ये क्या काम करेगा आगे मैं आपको बताऊंगा, क्यों किया जा रहा है वो भी हम पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले ये जो पूरा काम हो रहा है ये जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट के तहत हो रहा है। तो ये प्रोजेक्ट क्या है ज़रा ये भी जान लो, प्रीलिम्स के लिए रेलिवेंट है। तो दोस्तों ये जो जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट है इसको शुरू किया था डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने साल दो हज़ार बीस में, और इसका मेन मकसद है दस हज़ार अलग अलग जेनेटिक सैंपल को भारत के अलग अलग नागरिकों से कलेक्ट करना, ताकि एक पूरा जीनोम डेटा क्रिएट किया जा सके। इससे क्या होगा, हम इंडियंस के अंदर में जो जेनेटिक डिफरेंसेस होते हैं, भाई जीन के अंदर चेंजेस होते हैं, किसी के जेनेटिक्स अलग हैं, किसी के जेनेटिक्स बहुत क्वालिटी वाले हैं, किसी के जेनेटिक्स ज़्यादा क्वालिटी के नहीं है, है ना। जैसा आप देख पाते होंगे कई बार बहुत सारे लोग हैं जो बहुत खाना खा लेते हैं, हमेशा चावल खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, है ना, लेकिन यहाँ पर बॉडी में लग नहीं रहा है, फिर भी यहाँ पर सिक्स पैक बने हुए हैं, जेनेटिक्स अलग हैं। फिर कई बार यहाँ पर देखा होगा एक इंसान है जो बहुत ही ज़्यादा मोटा है, है ना, वो थोड़ा सा भी खा रहा है, डाइटिंग कर रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर असर नहीं हो रहा। अगेन जेनेटिक्स, जेनेटिक्स यहाँ पर बहुत मैटर करते हैं। तो इंडियंस के अंदर में जेनेटिक को लेकर कितने सारे डिफरेंस क्रिएट हो रहे हैं, उसकी स्टडी करने का मेन मकसद है इस जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट का, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट में ऑलरेडी जो बीस अलग अलग संस्थाएं हैं भारत की वो इसमें मिली हुई हैं, सब मिलकर यहाँ पर वर्क कर रहे हैं ताकि इंडिया में हम जेनेटिक डाइवर्सिटी के बारे में जान सकें। अब सवाल यहाँ पर यह है कि जो ये जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट है इसके आउटकम्स क्या हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हमको नजर आएंगे। सबसे पहला पॉपुलेशन डाइवर्सिटी। इंडिया के अंदर छियालीस सौ से ज़्यादा अलग अलग डिस्टिंक्ट पॉपुलेशन ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे, अलग अलग ग्रुप जो कि अलग अलग प्रकार की प्रैक्टिस को अपना रहे हैं। कोई एंडोगेमी प्रैक्टिस को अपना रहा है, है ना, बहुत सारी ऐसी एंडोगेमी प्रैक्टिस को अपना रहे हैं अपने कल्चर में ही, यहाँ पर अपने एरिया में ही, मतलब अपने कल्चर में ही, अपने उसमें ही शादियाँ हो रही हैं, है ना, तो इस प्रकार की चीज़ें हो जाती हैं। तो ये जो फैक्टर्स हैं कहीं ना कहीं हमारे देश की जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है उसको दर्शाते हैं। दूसरा यहाँ पर यूनिक वेरिएशन, जो कुछ इंडियन ग्रुप्स आपको ऐसे देखने को मिलेंगे, ठीक है, जिनके पास में जो कह सकते हो कि ऐसे ऐसे जीन होते हैं जिनके बॉडी में जिसमें काफ़ी बीमारियां चल रही होती हैं, है ना, भाई उनके जीन में बहुत जल्दी बदलाव हो रहे होते हैं, बीमारियां क्रिएट हो सकती हैं, ऐसे बदलाव हो रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों को यहाँ पर जानना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इंडिया का पूरा का पूरा जेनेटिक लैंडस्केप हम लोग समझ सकेंगे ऐसे डेटा से।
और जितना भी जीन का डेटा होगा वो सब स्टोर कहाँ पे किया जाएगा, इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर के अंदर में, ताकि इसके ऊपर प्रॉपर रिसर्च की जा सके। अब ये जो इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर है ये हमारे देश का इकलौता डेटा बैंक है लाइफ साइंस डेटा को लेकर, जिसको दो हज़ार बाईस में तैयार किया गया। अब यहीं पर एक प्रश्न आता है कि सर हमने अभी जीनोम सीक्वेंसिंग की बात की थी, जीनोम सीक्वेंसिंग करके डेटा इकट्ठा किया गया है, जीनोम सीक्वेंसिंग होती क्या है ज़रा ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जीनोम सीक्वेंसिंग दोस्तों एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर हम डी एन ए के अंदर में जो इसके कंपोनेंट्स हैं, जैसे डी एन ए में एडिनाइन, ग्वेनाइन, सिस्टोजाइन, थाइमाइन, ये हमारे न्यूक्लियोटाइड्स कहलाते हैं। इनका जो ऑर्डर बना हुआ होता है वो ऑर्डर किस सेट में चल रहा है, है ना, इसको यहाँ पर भांपना, इसको यहाँ पर डिटरमाइन करना, वो हमारा जीनोम सीक्वेंसिंग कहलाता है। तो हमारे डी एन ए के जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, उसमें जो जेनेटिक कोड है उसको रीड करना ही यहाँ पर जीनोम सीक्वेंसिंग कहलाता है। अब कहने का मतलब है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं आपको एक बड़ा एग्जाम्पल देता हूँ। अब जब जीन की बात करते हैं तो आपका राइबोन्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ये क्या है, ये जीन है। अब डी एन ए ऐसी तो नजर आता है, लेकिन इसके अंदर कंपोनेंट्स हैं, जैसे आप देख पाओगे सिस्टोजाइन, ग्वेनाइन, एडिनाइन, थाइमाइन, इन्हीं की तो बात कर रहे थे। तो इस तरीके से आप देख पाओगे ग्वेनाइन से यहाँ पर सिस्टोसाइन मिला हुआ है, फिर सिस्टोसाइन से यहाँ पर ग्वेनाइन मिला हुआ है, इस तरीके से चेन चल रही है। फिर थाइमाइन से यहाँ पर एडेनाइन मिला हुआ है, एडेनाइन से थाइमाइन मिला हुआ है, इस तरीके से यहाँ पर ये चेन चलती है। तो ये जो चेन है, जो ये पेयर्स हैं, वो किस तरीके से मैनेज हुए हुए हैं, इसी पूरे सीक्वेंस को डिटरमाइन करना, इसको यहाँ पर स्टडी करना, वही हमारा जीनोम सीक्वेंसिंग कहलाता है। सिंपल सी बात है, ठीक है। बाकी डी एन ए की बात करेंगे, सर ये होता क्या है, ये सारी चीज़ें कई बार लोगों को यहाँ पर पूछने भी लगते हैं यार, है ना, जो बहुत ही ज़्यादा बिगिनर हैं। वैसे आप पढ़ते ही होंगे, आपने एट्थ में, है ना, और भी बहुत पहले अपने स्कूल के समय पर डी एन ए, आर एन ए, ये सब कुछ पढ़ा होगा। क्या होता है डी एन ए दोस्तों? अब डी एन ए की बात करेंगे तो हमारे बॉडी में देखो, मैं आपको बहुत सिंपल तरीका बताता हूँ, एक फ़ोटो में सारा काम खत्म है। ये फोटो देखो, ये एक ह्यूमन बॉडी है, इंसान का शरीर है। इंसान का शरीर जो है कई सारी सेल्स से मिलकर बना है। किससे मिलकर बना है? सेल्स, कोशिकाओं से। और एक ह्यूमन सेल को देखोगे तो वो ह्यूमन सेल ऐसा नजर आता है। उस ह्यूमन सेल में माइटोकॉन्ड्रिया है, न्यूक्लियस है, ऐसे कई सारी चीज़ें हैं, ठीक है। ये बात दोस्तों आपको क्लियर हो गई, ठीक है। अगर अगर आप देखोगे तो ह्यूमन सेल जो है वो कैसा नजर आएगा, ऐसा, जो मैंने बोला इसमें माइटोकॉन्ड्रिया और ये सारी चीज़ें, न्यूक्लियस वगैरह प्रेजेंट है। तो हम क्या करेंगे, ह्यूमन सेल को और डिटेल से देखेंगे। ह्यूमन सेल में ही एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है। अब उस न्यूक्लियस को बाहर निकालो, न्यूक्लियस में ही क्या है, हमारा क्रोमोसोम प्रेजेंट है, ठीक है। अब क्रोमोसोम इस तरीके से होता है, आपने देखा होगा क्रोमोसोम, ये क्रोमोसोम हो गया। अब क्रोमोसोम में से यहाँ पर नीचे इसका तार अगर पकड़ के एकदम खींच दोगे ना तो ये ऐसे बाहर निकल कर आएगा, यानी इसी में डी एन ए प्रेजेंट होता है, ये आप देख पाओगे। तो ये हमारा डी एन ए हो गया, ठीक है। तो ये हो गया ह्यूमन सेल, इसमें से यहाँ पे क्रोमोसोम आया, क्रोमोसोम हमने देखा खींच कर, तो इस तरीके से यहाँ पर वो डी एन ए प्रेजेंट है। और इस तरीके से यहाँ पर जो इसके बीच में जो बेस है उनकी जो पेयरिंग कैसी हुई हुई है वो यहाँ पर मैटर करती है। तो वो सब डिटरमाइन करना हमारा जीनोम सीक्वेंसिंग के अंडर में आता है।
ठीक है, चलिए आते हैं उसके बाद में एक और रेलिवेंट आर्टिकल पर। दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है, हमारी केंद्र सरकार ने अभी इंटरेस्ट फ्री लोन्स प्रोवाइड करवाए हैं आंध्र प्रदेश के एफ सी वी टोबैको ग्रोवर्स को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप देख पाओगे ऑल इंडिया रेडियो की खबर है। कई बार आपने टॉपर्स को सुना होगा कि भाई हम ए आर ए आर भी पढ़ते थे, तो कुछ कुछ आर्टिकल्स रेलिवेंट होते हैं, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो केंद्र सरकार ने क्या किया, आंध्र प्रदेश के अंदर तो तंबाकू की खेती करते हैं, तंबाकू को ग्रो करते हैं, स्पेशली कोई सिंपल तंबाकू नहीं है, ये तंबाकू है F C V. F C V की फुल फॉर्म है फ्लू क्योर्ड वर्जीनिया, ठीक है, वर्जीनिया। अब ये वाले प्रकार का जो टोबैको है दोस्तों, इसको ग्रो करने के लिए केंद्र सरकार ने इंटरेस्ट फ्री, जिसके ऊपर ब्याज नहीं लिया जाएगा, ऐसा लोन यहाँ पर प्रोवाइड करवाया है, जिसको लेकर बहुत सारी चर्चाएं आज के समय पर हो रही हैं। और स्पेशली अगर हम एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो हमें ये जो फ्लू क्योर टोबैको है इसके बारे में पता होना चाहिए, आखिरकार ये क्या होता है। तो दोस्तों फ्लू क्योर्ड वर्जीनिया टोबैको एक प्रकार का ऐसा तंबाकू यहाँ पर देखने को मिलता है जिसको तैयार करने के नाम पर ही इसका नाम रखा गया है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखोगे तो इस तंबाकू को स्पेशली सिगरेट बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, प्लस इसके अंदर जो शुगर कंटेंट है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, निकोटीन की संख्या इसमें जो निकोटीन का लेवल है वो मीडियम से हाई हो सकता है, इसके अंदर नेचुरल टैनिन प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा मीठा होता है, खुशबू काफ़ी तेज होती है। बाकी देखोगे तो ये पत्ता यहाँ पर जो है एकदम पीला कलर का है, पीला कलर या ऑरेंज कलर भी यहाँ पर नज़र आता है, ठीक है। अब इसकी क्योरिंग प्रोसेस क्या है, यानी जिससे यहाँ पर एग्जैक्ट इसको एक रेडीमेड तरीके से लेकर आएंगे, इसकी असल फॉर्म में लेकर आने का एक पूरा तरीका होता है। क्योरिंग प्रोसेस में क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार के जो हरे भरे पत्ते होते हैं तंबाकू के, उनको यहाँ पर सुखाया जाता है, ठीक है, मार्केट में पहुँचाने के लिए, ठीक है। तो उसके लिए प्रॉपर एक पूरा प्रोसेस होता है। कैसे, इसमें तीन मेथड्स होते हैं। पहली बात तो हवा में इस तरीके से सुखाएंगे, ठीक है, ओपन एयर में सुखाएंगे। दूसरा यहाँ पर फायर में, यानी कि जो आग वगैरह जला रही है उसका जो धुआं वगैरह है उससे, उसकी गर्मी से यहाँ पर सुखाया जाएगा, या फिर फ्लू क्योर्ड, ठीक है। अब तंबाकू को क्योर करने के तीन तरीके होते हैं, एयर क्योर्ड बता दिया, फायर क्योर्ड बता दिया, अभी हम फ्लू क्योर्ड की बात कर रहे हैं। फ्लू क्योर्ड में क्या होता है, इस मेथड में हम जो एफ सी वी टबाको है उसके लिए यहाँ पर यह मेथड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब अगर आप देखोगे इस मेथड के अंदर में जो पत्ते के अंदर में मॉइस्चर प्रेजेंट है, जो नमी है, एक्सेस मॉइस्चर को यहाँ पर रिमूव किया जाता है, ये एक प्राइमरी गोल होता है, ठीक है। और यही एक तरीका होता है जिसके बेसिस पर इसके निकोटीन कंटेंट या इसके फ्लेवर के ऊपर एक असर पड़ता है। तो ये इस तंबाकू के बारे में ध्यान रखना। आप तंबाकू के बारे में भी कुछ इतना ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, बस खाली इसके मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स बताए ये क्या है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो पोर्शन है दोस्तों, इसका जोग्राफिकल प्रोडक्शन। जोग्राफिकल प्रोडक्शन कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इंडिया में स्पेशली कौन कौन से स्टेट में आपको ये देखने को मिलेगा। तो इंडिया में जो ये तंबाकू है ये दो राज्यों में प्रोड्यूस किया जाता है, एक तो आंध्र प्रदेश में और दूसरा कर्नाटका में, ठीक है। सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इन दो राज्यों में होता है। उसके अलावा भी अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो बांग्लादेश के अंदर भी, ठीक है, बांग्लादेश में स्पेशली जो कुश्तिया रीजन है, चितागोंग है, रांगपुर है, तो ऐसे रीजन्स में यहाँ पर ये ग्रो किया जाता है। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। तो हमारे पास में आज डाउन टू अर्थ का भी एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो चारों तरफ है, थ्री सिक्सटी डिग्री में सारी चीज़ें कवर करना है। यहाँ पर बात हो रही है क्लाइमेट इंपैक्ट की। अच्छा, ये आर्टिकल थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको G S paper number three environment के साथ में आप लिंक करोगे। बात यह है कि आज हम पूरी दुनिया क्लाइमेट चेंज से लड़ रही है, टेम्परेचर जो बढ़ रहा है उसको कंट्रोल करने के ऊपर एक स्पेशल फोकस कर रही है। लेकिन यहाँ पर एक ऐसा सोल्यूशन दिया गया है जिससे हम दुनिया भर के इस ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट को, इस गर्मी को कंट्रोल कर सकते हैं। उसी को लेकर यह पूरा टॉपिक पब्लिश हुआ। अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि जो हमारे हाल ही में जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये स्टडी किया कि भाई एक तरीका है जिसको बोला गया है स्ट्रेटोस्फेरिक एरोसोल इंटरवेंशन। तो स्ट्रेटोस्फेरिक एरोसोल इंटरवेंशन के माध्यम से हम अपने रीजन में जो ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट्स हैं, जो सूर्य की गर्मी बढ़ रही है, इसको रोक सकते हैं। कहोगे कैसे? तो वो तरीका यही है, स्ट्रेटोस्फेरिक एरोसोल इंटरवेंशन। तो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। इसमें क्या होगा दोस्तों, आपको पता होगा हमारी अर्थ की एटमॉस्फेयर की कई सारी लेयर्स हैं। जैसे पृथ्वी की ज़मीन से ऊपर जाओगे तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जीरो से अट्ठारह किलोमीटर तक आपका ट्रोपोस्फेयर आ गया। ट्रोपोस्फेयर के ऊपर stratosphere, then mesosphere, then thermosphere and then exosphere. हम बात कर रहे हैं अपने स्ट्रेटोस्फेयर की, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है ये स्ट्रेटोस्फेयर एरोसोल इंटरवेंशन क्या है। इसको हम लोग स्ट्रेटोस्फेरिक एरोसोल इंजेक्शन भी बोलते हैं। इसमें क्या कर रहे हैं हम, अपने इस वाले स्ट्रेटोस्फेयर वाले एटमॉस्फेयर में, इस वाले वातावरण में क्या करेंगे, एरोसोल को छोड़ देंगे, एरोसोल को इंजेक्ट कर देंगे और उसकी वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग है वो कम होता हुआ नजर आएगा। कैसे, प्रोसेस क्या है जरा ये बताओ। तो यहाँ पर क्या होगा, हम छोटे छोटे जो रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स होते हैं दोस्तों, रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स क्या करेंगे, रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स सूर्य की किरणों को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके वापस पीछे फेंक देंगे, ठीक है। तो ये होगा अगर हम अपने स्ट्रेटोस्फेयर वाले रीजन में सल्फर डाइऑक्साइड वाली जो गैस है वो यहाँ पर फैला दें तो टाइनी टाइनी छोटे छोटे रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स हैं, अगर पूरी तरह से फैला दें तो रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स पूरे ऊपर फैल जाएंगे। तो सूर्य की अगर किरणें आएंगी तो उन पार्टिकल्स से वापस से टकराकर रिफ्लेक्ट हो जाएंगी ऊपर की साइड में, तो वापस चली जाएंगी, जिससे यहाँ पर नीचे जो रीजन है वो ठंडा पड़ने लगेगा दोस्तों। तो ये यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग को कम करने का एक सबसे बढ़िया उपाय बताया जा रहा है। तो इसमें मेथड्स क्या होंगे, या तो हम इसमें रिफ्लेक्टिव पार्टिकल्स स्प्रे कर सकते हैं, जैसे एग्जाम्पल है सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, या फाइनली पावर्ड सॉल्ट हो गया, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया।
तो इनको या तो आप हवाई जहाज से जाकर ऊपर छिड़क दो सब में, या थोड़ा आर्टिलरी गन से यहाँ पर शॉट मारो ऊपर की साइड में, जिससे ये पार्टिकल्स फैल जाएं सब जगह, तो सूर्य की किरणें यहाँ से टकरा के वापस से रिफ्लेक्ट हो जाए। तो इसका मेन मकसद क्या है कि भाई यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये डायरेक्टली जब स्ट्रेटोस्फीयर में जाएगा तो वो सल्फर डाइऑक्साइड सल्फेट एरोजोल में बदल जाएगा। अब एरोजोल में बदलने के बाद में क्या करेगा, वो सूर्य की किरणों को वापस से रिफ्लेक्ट कर देगा, पीछे की साइड भेज देगा। क्लियर। अब ये एरोजोल क्या होते हैं, तो छोटे छोटे सॉलिड और लिक्विड पार्टिकल्स जो यहाँ पर हमारी हवा में सस्पेंड हो जाते हैं उसको एरोजोल्स बोलते हैं। एरोजोल यहाँ पर नेचुरल हो सकता है, फॉर एग्जांपल आपका फॉग हो गया, कोहरा हो गया, या गैस जो वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं तो गैस निकलती है, ठीक है, या कहीं पर धुआं हो रहा है, आपने कुछ जलाया, लकड़ी जलाई, कोयला जलाया, धुआं निकल रहा है, वो एरोजोल्स है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए नाउ आगे आते हैं। Now finally ये है हमारा आज का Editorial Discussion. छोटे छोटे जितने आर्टिकल्स थे हर जगह से लेकर वो हमने कवर किए। अब वीडियो थोड़ा सा लंबा हुआ है तो उसके लिए प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कुछ कहना मत। रीज़न यहाँ पर यह है कि इसमें सारी चीज़ें कवर की गई हैं। ठीक है, अब सारी चीज़ें अगर आप पढ़ोगे, वैसे अगर आप एट the last पढ़ोगे, इधर उधर से भागने शुरू करोगे तो इससे ज़्यादा समय लगेगा। एक ही जगह पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी तो यहाँ पर ये आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। Editorial Discussion की बात करेंगे दोस्तों। एडिटोरियल भी हमने कई सारे न्यूज़पेपर से मिलाकर डिस्कस किए हुए हैं, बहुत मज़ा आएगा आपको। सबसे पहला एडिटोरियल हमने बिजनेस स्टैंडर्ड का लिया है, प्राइवेट पार्टिसिपेशन के बारे में बात कर रहा है। अब ये प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन किस चीज़ में, हमारे अंतरिक्ष वाले क्षेत्र में, स्पेस सेक्टर में, उसको लेकर ये आर्टिकल लिखा हुआ है। तो ये एडिटोरियल क्या बोलता है, आओ जरा समझते हैं। तो इस आर्टिकल ने डिस्कस किया है कि कैसे जो प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन है हमारे अंतरिक्ष वाले क्षेत्र में, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अब राइटर पहले यहां पर इसकी ज़रूरत बताते हैं कि ज़रूरत क्या है, हम प्राइवेट सेक्टर को क्यों स्पेस सेक्टर में लाना चाहते हैं, ज़रूरत बताओ। ज़रूरत नंबर वन, पहली ज़रूरत है कि इससे जो हमारी स्पेस की एग्जैक्ट इकॉनमी है, उसकी जो प्योर ताकत है, उसको हम बढ़ा सकते हैं। क्योंकि अगर आज अगर आप देखोगे तो हमारे पूरे देश की स्पेस की इकॉनमी जो है वो टोटल एट बिलियन डॉलर्स की है, जो कि दुनिया की स्पेस इकॉनमी का केवल दो परसेंट है। तो अपने इस ताकत को बढ़ाना है तो प्राइवेट सेक्टर को भी अपने इस क्षेत्र में उतारना होगा, पहला पॉइंट। नंबर दूसरी की जो ज़रूरत है वो है स्पेस स्टेशन। इंडिया ने बड़े टारगेट सेट किए हैं, दो हज़ार पैंतीस तक इंडिया खुद का अपना एक स्पेस स्टेशन लॉन्च करना चाहता है। इसके लिए बहुत पैसा चाहिए और वो पैसा केवल सरकार से देकर काम नहीं चलेगा, इसमें प्राइवेट सेक्टर को उतरना भी ज़रूरी है, तभी अपने टारगेट्स भारत अचीव कर पाएगा। ये दूसरी ज़रूरत। राइटर बोलते हैं तीसरी ज़रूरत क्या है, स्ट्रेटेजिक गोल्स। स्पेस जो है कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे आज के मॉडर्न वॉरफेयर का एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन बन चुका है, और यहाँ पर स्पेस का सही उपयोग करना और प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन यहाँ पर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
फिर उसके बाद नंबर फोर ज़रूरत, lower the burden on ISRO. Simple सी बात है भाई, अभी इसरो अकेला काम करने वाला इंसान है तो सारा बोझ उसके कंधों पे है। बड़े बड़े प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशंस आ जाएंगे, वो इसरो की हेल्प करेंगे तो इसरो पे से बर्डन कम होगा, ज़्यादा और मिशंस के ऊपर हम काम कर सकेंगे, बड़े मिशंस को लॉन्च कर सकेंगे। समझ गए? तो इस वजह से प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन होना हमारे इस गवर्नमेंट स्पेस इंडस्ट्री में ज़रूरी है। अब यहाँ पे राइटर ने बोला तो हमने क्या आज तक कुछ कदम नहीं उठाया? जब सोच रहे हैं इतना जब फ़ायदा होने वाला है तो क्यों हमने कुछ नहीं किया? तो ऐसा नहीं है, कई सारे स्टेप्स भारत सरकार के थ्रू उठाए गए हैं इस प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए। जैसे नंबर वन स्टेप है इन स्पेस। इन स्पेस को दोस्तों लॉन्च किया गया था ताकि जो प्राइवेट कंपनीज हैं, ठीक है, इनको हम प्रॉपरली यूज़ कर सकें। फिर उसके बाद में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, इसका मेन मकसद है रिसर्च और डेवलपमेंट को और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ावा देना, ठीक है, वो रिसर्च और डेवलपमेंट का यूज़ कर सके यहाँ पर ये पर्टिकुलर कंपनियाँ अपने कमर्शियल पर्पज़ के लिए। फिर इंडियन स्पेस एसोसिएशन आया, इस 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 एसोसिएशन का मेन मकसद क्या है कि जो इंडिया की स्पेस इंडस्ट्री है उसको प्राइवेट कंपनीज़ के लिए खोल देना, प्राइवेट स्टार्टअप्स के लिए खोल देना, जिस वजह से स्टार्टअप्स धीरे धीरे क्या करेंगे, हमारे स्पेस वाले सेक्टर में उतरना शुरू करेंगे। फिर एक और कदम किया गया, ये तो कदम हाल ही में उठाया गया है, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, जो विदेशों के निवेशक हैं स्पेशली उनको अट्रैक्ट किया गया इंडिया के प्रति। हमने यहाँ पर सैटेलाइट्स को बनाने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए hundred percent F D I allow कर दी है। बाकी यहाँ पर अगर आप देखोगे satellite manufacturing operation, satellite data products, तो इनमें यहाँ पर F D I seventy four percent तक खोल दी गई है, यानी बाहर से बहुत सारा जो निवेश है वो यहाँ पर हमारे देश में आएगा, स्पेशली स्पेस सेक्टर में। अब इन सब चीज़ों को हटाते हैं साइड में। सवाल यहाँ पर है, राइटर ये बोलते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा। अगर हम प्राइवेट सेक्टर को अपने स्पेस सेक्टर में बढ़ावा दे दें, क्या फ़ायदे होंगे? फ़ायदा नंबर वन, इससे हमारी स्पेस इकॉनमी को एक जंप मिलेगा। सिंपल सी बात है भाई, स्पेस इकॉनमी को बढ़ावा मिलेगा, दुनिया भर की इकॉनमी में स्पेस इकॉनमी इंडिया वाली भी कंट्रीब्यूट कर रही होगी, नए नए सॉल्यूशंस हम लेकर आ सकेंगे, रोजगार जनरेट होगा जब प्राइवेट कंपनीज भी आएंगी तो, इंडस्ट्रियल सेक्टर्स की यहाँ पर ग्रोथ होगी क्योंकि हमें बहुत कुछ यहाँ पर बनवाना होगा, तो इससे ओवरऑल सभी जगह पर डेवलपमेंट्स होते हुए नजर आएंगे। ये बात हमारे राइटर मेंशन करते हैं। मज़ा आया एडिटोरियल पढ़कर, एकदम सटीक तरीके से समझाया गया है, सटीक तरीके से डेटा आपको प्रोवाइड करवाया गया है, ठीक है। बड़ा एक लंबा चौड़ा आर्टिकल था जिसको शॉर्ट फॉर्म में प्रिसाइज वे में कवर किया गया। चलिए इसी तरीके से यहाँ पर इसको कवर करेंगे। सेकंड एडिटोरियल आज का ये बात करता है, ये भी the Hindu में ही मेंशन्ड है कि by why sustainable funding matters for India's science power ambition. आपको पता है नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया गया, जिसके बेसिस पर बोला जा रहा है कि इंडिया का जो पूरा का पूरा साइंस का क्षेत्र है स्पेशली, वहाँ पर भी हमारे लिए फंडिंग बढ़ानी ज़रूरी है। इंडिया साइंस के सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट में ज़्यादा पैसा नहीं खर्च कर रहा है जितना पैसा दुनिया भर की दूसरी कंट्रीज़ कर रही हैं। ये हमारे राइटर का कहना है, जो राइटर हैं शंभवी नायक।
इन्होंने ये बोला आ, कि अगर इंडिया चाहता है दो हज़ार सैंतालीस तक अपने आप को एक डेवलप्ड कंट्री बनाना, एक विकसित भारत बनना, तो उसके लिए हमें अपने साइंस वाले क्षेत्र में भी प्रॉपर इन्वेस्टमेंट करना ज़रूरी है। अच्छा, तो अभी क्या स्थिति है ज़रा ये जान लेते हैं कि साइंस फंडिंग जो है इंडिया में उसकी स्थिति क्या है। तो दोस्तों इंडिया का जो रिसर्च और डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है, जो भी खर्चा है हमारा साइंस सेक्टर में स्पेशली, वो हमारे जी डी पी का केवल और केवल zero point six four percent है, ठीक है, जो कि यहाँ पर कम भी हुआ है। और अगर आप दुनिया भर की कंट्रीज को देखोगे तो वो बहुत आगे हैं। हमारा जी डी पी का बहुत कम प्रतिशत हम अपने साइंस एंड जो साइंस और टेक्नोलॉजी का सेक्टर है उस पर हम खर्च कर रहे हैं, जिससे प्रॉपर इनोवेशंस भी नहीं हो पा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर इन्होंने बोला कि दो हज़ार इक्कीस में अगर आप दूसरे देशों को देखोगे तो फॉर एग्जांपल अमेरिका या फिर यू के, यूनाइटेड किंगडम, इन ये अपने देश में साइंस वाले क्षेत्र में अपने जी डी पी का कम से कम दो परसेंट से ज़्यादा रिसर्च डेवलपमेंट पर खर्च कर रहे हैं, और इंडिया जीरो पॉइंट समथिंग कुछ परसेंट खर्च कर रहा है, बहुत कम है। अब सवाल यह है कि इंडिया के अंदर में जो साइंस फंडिंग है इसमें इतनी सारी जो समस्याएं हैं वो समस्या है क्या? समस्या नंबर वन राइटर बताते हैं कि भैया प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन कम है, रियलिटी है। दो हज़ार बीस इक्कीस में अगर आप देखोगे तो प्राइवेट सेक्टर की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका जो पूरा कह सकते हो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है उसमें कंट्रीब्यूशन छत्तीस परसेंट का है, जबकि दुनिया भर की कंट्रीज अगर आप देखोगे तो वहाँ पर एवरेज सत्तर सत्तर परसेंट का कंट्रीब्यूशन है। तो भारत में प्राइवेट सेक्टर जो है वो साइंस वाले क्षेत्र में भी बहुत कम है या उनका पार्टिसिपेशन ना के बराबर है। फिर एक और यहाँ पर समस्या है वो है रेगुलेटरी इश्यूज, जैसे प्रॉपर एग्जिट ऑप्शन ना होना इन्वेस्टर्स के लिए। तो जो इन्वेस्टर होते हैं, सो फॉर एग्जांपल बायोटेक्नोलॉजी वाले सेक्टर के इन्वेस्टर्स हो गए, है ना, तो इनको कई बार खतरा रहता है कि भाई हमारे लिए बाहर निकलने का ऑप्शंस नहीं है। उसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का, भाई यहाँ पर कोई चीज़ कॉपी हो सकती है, है ना, चोरी हो सकती है, उसको लेकर जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है वो नहीं आ पाता प्रॉपरली। फिर तीसरा जो समस्या है under utilization of allotted funds. कहने का मतलब है दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर में जो हमारी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है या कुछ और डिपार्टमेंट्स है जो साइंस एंड टेक के अंडर में काम कर रहे हैं, इनको कुछ पैसा दिया भी गया तो उन्होंने उस पैसे का प्रॉपर यूज नहीं किया। For example department of biotechnology ने दो हज़ार बाईस तेईस के बजट का केवल बहत्तर परसेंट पैसा लगाया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो डिपार्टमेंट है उन्होंने केवल इकसठ परसेंट। तो जब आपको बजट दिया गया तो आपने प्रॉपर तरीके से उसका यूज नहीं किया, प्रॉपर सैलरीज वगैरह डिस्टर्ब डिसबर्स नहीं की टाइम पर। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे साइंस एंड टेक के फंडिंग में।
अब इन सब चीज़ों को देखते हुए राइटर बोलते हैं हमें कुछ करने की ज़रूरत है, हमें यहाँ पर कुछ नए स्टेप्स अपनाने की ज़रूरत है। जैसे पहला कदम, हमें प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन बढ़ाना होगा, बजट में जो पैसा आ रहा है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करना होगा, जो पॉलिटिक्स है उसको कहीं ना कहीं यहाँ पर इसको प्रायोरिटी के ऊपर रखना होगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को हमें सबसे बड़े इंपॉर्टेंस पर रखना होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसको प्रायोरिटी पर प्रायोरिटी देना ज़रूरी है, ठीक है, मॉनिटरिंग करना ज़रूरी है। फिर इस पूरे एडिटोरियल का सबसे मेन पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से भी, तो ये वाला तीन लाइनें ध्यान रखना है इसके बारे में। ये तीन लाइनें क्या बोलती हैं कि इंडिया को कम से कम कम से कम दो हज़ार सैंतालीस तक, जब तक हम एक डेवलप्ड कंट्री नहीं बन जाते तब तक हमें तीन परसेंट अपने जी डी पी का हिस्सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्चना होगा अगर हमें एक विकसित भारत बनना है तो। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है सामने भी कि आपको क्या लगता है कितने प्रतिशत हमारे जी डी पी का चाहिए हमारे इंडिया को एक डेवलप्ड कंट्री बनने के लिए? तो कम से कम रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर जी डी पी का थ्री परसेंट हमें खर्चना होगा, तभी जाकर हम आगे बढ़ पाएंगे। समझ गए? चलिए आता है यहाँ पर एक और एडिटोरियल। ये हमारे आज के the Hindu newspaper का एडिटोरियल है, एक लौता एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्राइडे में आपको पता है आर्टिकल्स ऑलरेडी कम आते हैं। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है तो इसलिए बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं। ये एडिटोरियल यहाँ पर नीति पी और द्रौपद यू के थ्रू लिखा गया है। इनका कहना यह है, understanding the world of informal waste picker. देखो जगह जगह पर आपने देखा होगा कई जगह पर कूड़े कूड़े के ढेर लगे होते हैं, वहाँ पर कुछ बच्चे, महिलाएं, है ना, कुछ और लोग कूड़ा बीनते हुए नजर आते हैं, कूड़ा इकट्ठा कर रहे होते हैं। इनको बोलते हैं वेस्ट पिकर्स। तो मैं वर्ड जो यूज़ करूंगा वो वेस्ट पिकर्स करूंगा। तो इन इनको लेकर पूरा का पूरा ये एडिटोरियल है वो राइटर ने लिखा हुआ है। राइटर का कहना यह है कि भैया आज एक मार्च है, तो हर बार एक मार्च को इंटरनेशनल वेस्ट पिकर्स डे हम ऑब्जर्व करते हैं। और इस दिन को देखते हुए अगर हम बात करेंगे तो हुआ क्या था कि भाई कोलंबिया के अंदर नाइनटीन नाइंटी टू में कई सारे वेस्ट पिकर्स को मर्डर करके मार दिया गया था, तो उनको यहाँ पर श्रद्धांजलि देने का भी हम यहाँ पे काम करते हैं। और इंडिया की बात कर लो या दुनिया की बात कर लो, जो यहाँ पर हम बेसिकली राइटर ने इंडिया की बात की है, इंडिया में जो वेस्ट मैनेजमेंट है, कूड़े करकट का जो मैनेजमेंट है वो बहुत ही गंदा है। और कहीं ना कहीं जो ये वेस्ट पिकर्स हैं इनकी हालात भी काफ़ी ज़्यादा बेकार हैं। इन वेस्ट पिकर्स की जो पोजीशन है इसको रियलाइज़ करना हमारे लिए ज़रूरी है, इनको एक वैल्यू देना ज़रूरी है, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। आज अगर देश में कूड़ा करकट मैनेज हो पा रहा है थोड़ा बहुत भी, वो इनकी वजह से हो पा रहा है, बट हम इनकी वैल्यू नहीं कर पा रहे हैं। तो वो समझना ज़रूरी होगा, ये बेसिकली राइटर बोलते हैं। राइटर का कहना यहाँ पर यह है कि जो हमारा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने क्या किया, इनफॉर्मल सेक्टर को डिफाइन किया कि भाई वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर इनफॉर्मल सेक्टर क्या है। कई सारे इंडिविजुअल्स, कई सारे लोग हैं, छोटी छोटी कंपनियां हैं, है ना, वो सब क्या कर रही हैं, वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर काम कर रही हैं, लेकिन बिना रजिस्टर्ड के, है ना, इनके पास में कोई प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, बस यहाँ पर ऐसे ही भेज दिया गया इनको कूड़ा बीनने के लिए।
तो ये जो वर्कर्स हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट प्राइमरी कलेक्टर्स हैं। ये जो वेस्ट है इसको यहाँ पर ये वो कूड़ा इकट्ठा कर रहे हैं जो रिसाइकेबल है, रिसाइकलेबल है, जिसको वापस से रिसाइकिल किया जा सकता है, वो कूड़ा इकट्ठा करने में इंपॉर्टेंट रोल है। तो आज देश में जैसे मैंने बोला वेस्ट मैनेजमेंट में एक सबसे महत्वपूर्ण रोल यहाँ पर वेस्ट पिकर्स का है, लेकिन वेस्ट पिकर्स की हालात बिल्कुल अच्छी नहीं है, उनका भी ध्यान रखना होगा। ये सभी लोग डिस्क्रिमिनेशन को फेस कर रहे हैं, कोई पहचान यहाँ पर इनको नहीं मिली है, सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के कोई फ़ायदे नहीं मिल रहे हैं, कोई प्रोटेक्शन यहाँ पर इनको नहीं दिया गया है, तो वो देना ज़रूरी है। ये यहाँ पर राइटर ने पूरा मुद्दा उठाया। राइटर बोलते हैं कि हमारे पास में एक प्रॉपर डेटा है, वो डेटा क्या शो करता है। इनका कहना यहाँ पर यह है कि जो एक रिलायबल एस्टिमेट है हमारे इनफॉर्मल वेस्ट पिकर्स का, वो थोड़ा मुश्किल है निकालना, बट फिर भी अगर आप देखोगे Centre for Science and Environment ने रिपोर्ट किया है कि जो इनफॉर्मल वेस्ट इकोनॉमी है, ठीक है, जिनके पास में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, बस खाली ऐसे ही काम कर रहे हैं इनफॉर्मल इकोनॉमी में, तो यहाँ पर अगर ऐसे वर्कर्स की बात करोगे तो दुनिया भर में ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेकर टू पॉइंट टू परसेंट के आसपास यहाँ पर इनकी पॉपुलेशन प्रेजेंट होगी। बहुत सारी यहाँ पर महिलाएं हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, इवन डिसेबल्ड हैं, पुअर हैं, वो कहीं ना कहीं ये काम कर रहे हैं और काम करने के बावजूद भी वायलेंस फेस कर रहे हैं। बहुत सारी यहाँ पर हिंसाएं उनके साथ में हो रही हैं। पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे दो हज़ार सत्रह अठारह ने यह बताया कि आज के समय पर लगभग एक पॉइंट पाँच मिलियन वेस्ट पिकर्स इंडिया के शहर वाले हिस्से में हैं, जिसमें से आधे से ज़्यादा महिलाएं हैं जो यहाँ पर कूड़ा बीन रही हैं। ऑन एवरेज की बात करेंगे तो जो इंडिविजुअल वेस्ट पिकर्स है, एक पर्टिकुलर पर्सन एक दिन में या आठ से दस घंटे में साठ से नब्बे किलोग्राम तक जो ये कूड़ा है उसको इकट्ठा करता है, ठीक है। और इन सबको इकट्ठा कर रहा है बिना सेफ्टी इक्विपमेंट के। भाई उनको एक सेफ्टी इक्विपमेंट तो दे देते हैं ना, सेफ्टी इक्विपमेंट है ना कुछ है, पुअर हेल्थ है, इरेगुलर काम चल रहा है, इनकम बहुत कम है, है ना, लगातार हरासमेंट हो रहा है, प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, हेल्थ इश्यूज से यहाँ पर गुजर रहे हैं, रेस्पिरेटरी हेल्थ प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। तो वेस्ट पिकर्स जो इंडिया में या किसी भी जगह पर सबसे मेन काम कर रहे हैं, सॉलिड वेस्ट का मैनेजमेंट प्रॉपर कर रहे हैं, और वही लोगों की हेल्थ यहाँ पर प्रॉपर नहीं है, उनके राइट्स का यहाँ पर सब उल्लंघन हो रहा है, तो इसको कहीं ना कहीं हमें सुधारने की ज़रूरत है। इवन आज के समय पर यहाँ पे इनका जो हेल्थ रिस्क वो काफ़ी बढ़ चुका है, सोशल स्टेटस इनका बहुत ही ज़्यादा लोअर है, तो वो सब सुधारने की ज़रूरत है। और सुधारने की बजाय हमने और मामला ख़राब कर दिया। क्यों? अभी कुछ नई गाइडलाइंस आ चुकी हैं, कूड़े वगैरह को इकट्ठा करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इनसे भी छीनी जा रही है धीरे धीरे करके। जो ये वेस्ट पिकर्स इनकी पेट पर और लात पड़ रही है, क्योंकि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम का एक गाइडलाइन लेकर आया गया इंडिया में, ठीक है। अब ये जो गाइडलाइन है ये क्या करता है, वेस्ट मैनेजमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सीधा जो वेस्ट प्रोड्यूसर है, जिसने यहाँ पे प्लास्टिक बनाई है, उसी की जिम्मेदारी होगी कि भैया उसको कलेक्ट करेगा।
तो ये जो ई पी आर है ये कहीं ना कहीं ये जो सारे का सारे इनफॉर्मल वेस्ट पिकर्स हैं इनको डिस्प्लेस कर देगा आने वाले समय पर। तो राइटर का कहना यही है कि दुनिया भर में जो वेस्ट पिकर्स हैं, जो यहाँ पर इस प्रकार से कूड़ा इकट्ठा कर रहे हैं, कलेक्टर्स हैं, ठीक है, उन्होंने कई सारी जो प्लास्टिक्स उनको रिसाइकिल किया। साठ परसेंट जो प्लास्टिक है उसको उन्होंने इकट्ठा किया, रिसाइकिल किया दो हज़ार बाईस में। तो बहुत महत्वपूर्ण काम है आज के समय पर इनका। United Nation Development Programme Pew की जो रिपोर्ट्स हैं उनका कहना यह है दो हज़ार सोलह में अकेले जो ये इनफॉर्मल वेस्ट पिकर्स थे उन्होंने सत्ताईस मिलियन मैट्रिक टन के आसपास जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको कलेक्ट किया। बताओ यहाँ पर कितना ज़्यादा बचाया हमारी पृथ्वी को इन सभी व्यक्तियों ने। बट आज इनकी जो ये जी जॉब है या जो काम कर रहे हैं वो भी छीनी जा रही है अलग अलग गाइडलाइंस के माध्यम से, ठीक है। तो ये जो राइटर बोलते हैं, जो ये ई पी आर है, ये ई पी आर क्या कर रहा है, प्रोड्यूसर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो यहाँ पर इसको प्रोड्यूस कर रहा है प्लास्टिक को, उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको रिसाइकिल करना, उसका यहाँ पर काम करना। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हमें, ठीक है, उनको एक अच्छी गाइडलाइन है, इससे हम वेस्ट को प्रॉपर मैनेज कर पाएंगे, लेकिन राइटर का कहना यह है कि हमें इन प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन में यहाँ पर जो ये millions of informal waste pickers हैं उनको भी लाना चाहिए था, उनका भी एक रोल होना चाहिए था ताकि उनकी जो लाइफ है वो बेहतर हो सके, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो ये था दोस्तों हमारा पूरा का पूरा आज का डिस्कशन। I hope आपको मज़ा आया होगा, बहुत कुछ जानने को मिला होगा ना। हाँ, मुझे पता है आपका एक एडिटोरियल रह जा रहा है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, आज वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, वो डिस्कस कर लेंगे कल, कल नहीं तो परसों डिस्कस हो ही जाएगा, तो परेशान ना होएं। कल मैंने एक आर्टिकल छोड़ा था, मुझे याद है, तो बिल्कुल ही परेशान ना हो। तो घंट जो वीडियो है दोस्तों वो भले ही यहाँ पर एक घंटा बीस मिनट या डेढ़ घंटे का वीडियो रहे करेगा, जैसा भी चल रहा है बेसिकली, बट आपको हेल्प बहुत करेगा। हर एक चीज़ आपको जानने को मिलेगी। न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं, कोई मैगजीन कुछ नहीं, कुछ भी मत पढ़ो, केवल एक वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से कंसंट्रेशन के साथ में फॉलो कर लो। अब यार देखो, प्रॉब्लम यह है कि वीडियो को रेडी करने में कभी इंडेक्स नहीं बना पाता हूँ या कभी क्वेश्चन नहीं लगा पाता हूँ, तो उसके लिए नाराज़गी मत दिखाया करो यार। जब टाइम ज़्यादा होता है तो मैं इंडेक्स खुद बना देता हूँ, जब टाइम ज़्यादा होता है तो मैं खुद यहाँ पर क्वेश्चंस लगा देता हूँ। बट प्रॉब्लम यह है कि जब टाइम की कमी होती है तो मुझे इसी तरीके से वीडियो को तुरंत तैयार करके रिकॉर्ड करना होता है, क्योंकि मॉर्निंग में मुझे छः बजे तक ये वीडियो डालना है फिर, ठीक है। एक तो मेरी पूरी रात चली जाती है, फिर उसके बाद यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। कई सारे लोगों का यहाँ पर ये कहना है कि सर आप पहले वीडियो जब रिकॉर्ड कर लेते हो उतने समय पहले, मतलब आप रात से कंटेंट तैयार कर रहे होते हो, तो आपको ये आर्टिकल मिलते कहाँ से हैं, ठीक है। कहीं आप पहले का तो नहीं पढ़ा रहे हो, आप न्यूज़पेपर से मैच कर सकते हो, न्यूज़पेपर के जो रेलिवेंट टॉपिक्स है वो आज के अखबार में जो आएंगे वही यहाँ पर आपको पढ़ाया गया है। आपके पास में इधर अखबार भी नहीं पहुँचेगा, उससे पहले आपके पास में वीडियो आ जाता है एनालिसिस का। क्योंकि दोस्तों the Hindu के पास में एक और ऑप्शन आता है सब्सक्रिप्शन का, प्रीमियम वाला सब्सक्रिप्शन। एक होता है सब्सक्रिप्शन नॉर्मल, एक प्रीमियम सेक्शन का आता है, तो वो सब्सक्रिप्शन जल्दी आसानी से मिल नहीं पाता है, वो मेरे पास में है ऑलरेडी।
बहुत पहले लिया हुआ था, तो उसके थ्रू यहाँ पर थोड़े बहुत आर्टिकल्स मुझे पता चल जाते हैं भाई हाँ सुबह Newspaper में क्या क्या आने वाले हैं, तो उसके बेसिस पर मैं डेटा रेडी कर लेता हूँ, आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा देता हूँ। तो आज के अखबार का एडिटोरियल जो आपने देखा होगा, इकॉनमी को लेकर आर्टिकल है, अभी जी डी पी को लेकर टॉपिक है, वो मैं कल डिस्कस करूँगा। उस आर्टिकल में थोड़ी डिटेलिंग्स की ज़रूरत है तो कल बताऊँगा मैं उसके बारे में। बाकी आप मैच कर सकते हो, बहुत कुछ आपको मिलने वाला है, तो उसके लिए परेशान ना हो कि भाई मेरा Newspaper कवर हो रहा है नहीं हो रहा है, बिल्कुल भी परेशान ना हो। हर एक चीज़ मेरी जिम्मेदारी है कवर करवाना। आप बस खाली वीडियोज़ को फॉलो करें, प्रैक्टिस क्वेश्चंस करें, उसके अलावा डेटा को रिवाइज़ करें। रिवाइज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि रिविजन नहीं करोगे तो इतना सारा कलेक्शन कर पाना, दिमाग में मेमोराइज़ करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, रिविजन से डेफिनेटली सारी चीज़ें याद रहेंगी। Revision is the ultimate solution for retention. ठीक है, अब बात आती है यहाँ पर इस आर्टिकल क्वेश्चन की। तो ये जो प्रीलिम्स का क्वेश्चन था दो हज़ार आठ का, यहाँ पर ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि बताओ भैया चार पेयर्स हैं, इनमें से कौन सा एक ऐसा पेयर है जिसमें एक सबसे हल्का मेटल और एक सबसे भारी मेटल है। तो इसका सही उत्तर है option number B, that is lithium and osmium. Lithium जो कि लाइटेस्ट मेटल हो गया, ओस्मियम जो कि हमारा एक हैवीएस्ट मेटल हो गया। ठीक है, चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।